Hello all of you, आज जो हम चैप्टर रिवाइज करने जा रहे हैं वो है प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन। काफी सिंपल चैप्टर है और हमेशा ये देखा गया था कि इंस्टीट्यूट इसमें से जब भी इस चैप्टर में से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछती तो 5 मार्क का, 8 मार्क का या 10 मार्क का क्वेश्चन मैक्सिमम पूछती। लेकिन मई 22 अटेम्प्ट में सीए इंस्टीट्यूट इस चैप्टर में से आपको 20 मार्क्स का एक सिंगल क्वेश्चन पूछ ली। सो इंस्टीट्यूट का कोई भरोसा नहीं होता, कोई भी चैप्टर में से 20 मार्क्स का क्वेश्चन पूछ सकती है। जनरली हमको लगता है जो बड़े चैप्टर है उसी में से इंस्टीट्यूट 20 मार्क्स का क्वेश्चन पूछती होंगी, लेकिन इंस्टीट्यूट का कोई भरोसा नहीं, वो कोई भी चैप्टर में से एक 20 मार्क्स का क्वेश्चन बना सकती है और वो पूछ सकती है। ओके, तो पहले हम इस चैप्टर के कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे, सारे एडजस्टमेंट देखेंगे और उसके बाद इसके क्वेश्चन हम लोग करेंगे। सपोज कोई हमने रनिंग बिजनेस को टेक ओवर करे, रनिंग बिजनेस को हमने टेक ओवर करे, कब वो टेक ओवर करे हमने suppose first of April 22, first of April को सपोज हमने टेक ओवर करे, लेकिन आपने रनिंग बिजनेस को कोई टेक ओवर करे, ये कोई आपकी पार्टनरशिप फर्म है, पार्टनर्स ने डिसाइड करे या अग्रीमेंट करे कि इस पार्टनरशिप फर्म को आप कंपनी में कन्वर्ट करते हो, जो आपने अग्रीमेंट करे उस तारीख से, या कोई आपने कंपनी, कोई आपने रनिंग बिजनेस को टेक ओवर करे उस तारीख से जब आपने डिसाइड करे कि इसको कंपनी में कन्वर्ट करते, उसमें समय लगता है। तो मैंने आपसे कहा कि भाई ये इनकॉर्पोरेशन वाला यहाँ पे आप कंपनी को इनकॉर्पोरेट आपने करे, लेकिन इनकॉर्पोरेशन जो आपका सर्टिफिकेट आता है उसमें और जो आपने रनिंग बिजनेस को टेक ओवर करते, ये समय, इसमें इन दोनों में डिफरेंस होता है समय। ये जो वक्त होता है आपका इनकॉर्पोरेशन के पहले का और जो आपने रनिंग बिजनेस टेक ओवर करे, इस समय को कहते हैं प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड। इस समय को क्या कहते हैं? Pre incorporation period. और इनकॉर्पोरेशन से बाद से लेके end of the financial year का जो समय होता है उसे कहते हैं हम लोग पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड। इसे हम क्या कहते हैं? Post incorporation period. तो ये क्यों इंपॉर्टेंट है कि हमारे इनकॉर्पोरेशन के पहले का प्रॉफिट और इनकॉर्पोरेशन के बाद के प्रॉफिट को फाइंड आउट करें। वो इसीलिए इंपॉर्टेंट होता है कि इनकॉर्पोरेशन के पहले का प्रॉफिट और इनकॉर्पोरेशन के बाद के प्रॉफिट को हम अलग-अलग करें, क्योंकि इनकॉर्पोरेशन के पहले का जो प्रॉफिट होता है वो कैपिटल नेचर का प्रॉफिट होता है। एक्चुअल में तो कंपनी एग्जिस्टेंस में आई नहीं थी इनकॉर्पोरेशन के पहले, तो वो तो प्रमोटर्स ने कमा के कंपनी को दिए, तो वो तो प्रमोटर्स ने इस समय पे, ये जो प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड है, इस समय पे जो आपका प्रॉफिट और लॉस जो भी हुआ <coughs> ये आपको, ये आपको प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड में ये प्रमोटर्स ने कमाकर इस कंपनी को दी, इस प्रमोटर्स, ये प्रमोटर्स ने कमा के कंपनी को दिए, क्योंकि यहाँ तो कंपनी एग्जिस्टेंस में ही नहीं थी, इसीलिए वो कैपिटल नेचर का प्रॉफिट है कंपनी के लिए, और वो कैपिटल नेचर का प्रॉफिट है इसलिए वो कंपनी इस, इस, इस पीरियड में जो प्रॉफिट कमाए उस प्रॉफिट को कहाँ पे ट्रांसफर करेगी? कैपिटल रिजर्व अकाउंट में। लेकिन इनकॉर्पोरेशन के बाद का जो प्रॉफिट है वो कैपिटल नेचर का प्रॉफिट नहीं, क्योंकि कंपनी यहाँ पे एग्जिस्टेंस में आ चुकी थी, तो ये जो प्रॉफिट यहाँ पे वो रेवेन्यू नेचर का प्रॉफिट है। तो ये जो रेवेन्यू नेचर का प्रॉफिट है It will be transfer to profit and loss account. तो ये क्यों इंपॉर्टेंट होता है भाई, प्रॉफिट तो दोनों ही है, इनकॉर्पोरेशन के पहले का प्रॉफिट क्यों अलग करो और इनकॉर्पोरेशन के बाद का, वो इसीलिए क्योंकि इनकॉर्पोरेशन के पहले का जो प्रॉफिट है कैपिटल नेचर का प्रॉफिट है, that will be transfer to capital reserve and that can not be utilise for the purpose of dividend. लेकिन जो आपका रेवेन्यू नेचर का प्रॉफिट है that can be utilise for the purpose of dividend. तो ये जो आपका यहाँ पर जो आपका प्रॉफिट हुआ रेवेन्यू नेचर का, that can be utilise for the purpose of dividend, यहाँ पे यूटिलाइज हम कर सकते हैं। इसीलिए इंपॉर्टेंट है हमारा कि हम इस प्रॉफिट को अलग-अलग करें कि इनकॉर्पोरेशन के पहले का प्रॉफिट कितना और इनकॉर्पोरेशन के बाद का प्रॉफिट कितना। अब हमारे सामने क्वेश्चन ये अराइज होता है कि हमारा जो कैपिटल नेचर का जो प्रॉफिट है जो हम कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करते हैं इनकॉर्पोरेशन के पहले का, और जो रेवेन्यू नेचर का प्रॉफिट है इनकॉर्पोरेशन के बाद का जो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं। अब वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि <clears throat> हम लोग इसको कैसे फाइंड आउट कर सके पहले और बाद, इन प्री और पोस्ट पीरियड का प्रॉफिट। तो एक तरीका यह हो सकता है कि हम लोग क्या करें कि भाई हम अलग-अलग ट्रायल बैलेंस बनाएं दोनों पीरियड के, और दोनों पीरियड के ट्रायल बैलेंस बनाए, दोनों का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाए, दोनों का प्रॉफिट अलग-अलग हमने निकाल ली। लेकिन इंस्टीट्यूट आपको वैसा नहीं देंगे, इंस्टीट्यूट एक आपको एक कंप्लीट एक कंबाइंड पीएनएल अकाउंट देंगी और वो पीएनएल अकाउंट से कहेंगी आप प्रॉफिट, आप इन आइटम को सेग्रीगेट करो कि इनकॉर्पोरेशन के पहले का प्रॉफिट कितना, इनकॉर्पोरेशन के पहले का आइटम कितना, कितना अमाउंट इनकॉर्पोरेशन के पहले जाएगा और इनकॉर्पोरेशन के बाद कितना अमाउंट जाएगा। तो जो भी हमको वहां पे आइटम्स दिए रहेंगे हम लोगों को इनकम और एक्सपेंस के, उसको सेग्रीगेट करना है प्री और पोस्ट पीरियड में। अब ये क्वेश्चन अराइज होता है कि मैं किस तरीके से बांटू उस आइटम को, जो भी मेरे पीएनएल अकाउंट में एक्सपेंसेस आते हैं, ये इनकम आते हैं और जो हमारा से जो ग्रॉस प्रॉफिट होता है, इसको कैसे बांटू प्री और पोस्ट पीरियड में। तो आपको क्वेश्चन में ध्यान रखेंगे चीज, क्वेश्चन में अगर स्पेसिफिकली कई बार बोलता है कि इस पर्टिकुलर आइटम का इस तरीके से ट्रीटमेंट करना है। फॉर एग्जाम्पल इसने आपसे कहा कि रेंट जो था आपका इनकॉर्पोरेशन पीरियड में जो था उससे डबल हो गया पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड में, तो आप किस तरह कह सकता है सैलरी आपकी प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड में जो थी वो डबल थी पोस्ट इनकॉर्पोरेशन के कंपेयर में, तो वो आपको इस तरीके से क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दे सकता है। वो आपको जैसी इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में दिया पर्टिकुलर आइटम की, उस तरीके से आपको ट्रीट करना पड़ेगा और प्री और पोस्ट पीरियड में बांटना पड़ेगा। लेकिन जब क्वेश्चन साइलेंट है, क्वेश्चन ने कुछ भी नहीं कहा, तो फिर आपको, आपको लॉजिकली उन जो आइटम्स को प्री और पोस्ट पीरियड में बांटना पड़ेगा। जैसे कि अगर मैं आपसे कहूं, यहाँ पे पहला आइटम जो आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए ग्रॉस प्रॉफिट और ग्रॉस लॉस, तो वैसे इसको हम किस रेशियो में बांटना चाहिए ग्रॉस प्रॉफिट को, आपका सेल्स से कनेक्टेड होता है तो सेल्स रेशियो में बांटो। मगर सेल्स रेशियो क्वेश्चन में ऐसा जनरली होता नहीं कि सेल्स रेशियो नहीं दिया, तो सेल्स रेशियो नहीं दिया मतलब सेल्स रेशियो, सेल्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देती, वो हम फाइंड आउट करते कि सेल्स रेशियो मतलब क्या, प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड में सेल्स कितना था, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड में सेल्स कितना था, वो रेशियो में बांटो उसको। वो अगर पॉसिबल नहीं है तो फिर आप सेकेंडरी फिर then cost of goods sold case में बांटो, वो भी पॉसिबल नहीं तो फिर टाइम रेशियो में बांटो, लेकिन ऐसा होता नहीं है। सेल्स रेशियो हर क्वेश्चन में कैलकुलेट करते हैं, ग्रॉस प्रॉफिट को हम किस रेशियो में बांटते हैं, सेल्स रेशियो में। तो आप खुद लॉजिक लगाना Expenses which are link with turnover, वो एक्सपेंसेस जो टर्नओवर से कनेक्टेड है, फॉर एग्जांपल बैड डेप्ट हो गया आपका, ओके, डिस्काउंट अलाउड हो गया, तो ये जो आइटम है आपके किससे कनेक्टेड है, आपने कमीशन हो गया है ना, ये आपका किससे कनेक्टेड है, ये सेल्स से कनेक्टेड है। तो वो एक्सपेंसेस जो सेल्स से कनेक्टेड है तो उसको आप किस रेशो में बांटोगे, सेल्स रेशो में। What do mean by sales ratio कि इनकॉर्पोरेशन के पहले का सेल्स कितना, इनकॉर्पोरेशन के बाद का सेल्स कितना, तो वो जो रेशो होता है उस रेशो में हम बांटते हैं। तो फॉर एग्जांपल इनकॉर्पोरेशन के पहले का सेल्स है चार लाख, बाद का सेल्स है दस लाख, तो ratio is four is to ten और two is to four, two is to five. तो वो रेशो में हम इसको क्या करते हैं, बांटते हैं, दैट इज सेल्स रेशो। तो वो एक्सपेंसेस जो सेल्स से कनेक्टेड है वो हम सेल्स रेशो <coughs> सॉरी, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूं, जैसे कि कैरेज आउटवर्ड आपका सेल्स से कनेक्टेड है, selling and distribution expenses sales से कनेक्टेड है, कमीशन टू सेलिंग एजेंट और ट्रेवलिंग एजेंट किससे कनेक्टेड, सेल्स से कनेक्टेड है, एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस सेल्स से कनेक्टेड, बैड डेप्ट सेल्स से कनेक्टेड है, ब्रोकरेज सेल्स से कनेक्टेड है, सेल्स प्रमोशन सेल्स से कनेक्टेड है। तो ये किस रेशो में जाएगा आपका, सेल्स रेशो में। वेरी सिंपल, ओके। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट है फिक्स कॉमन चार्जेस, जो कि सेल्स से कनेक्टेड नहीं, वो फिक्स नेचर के होते हैं। फॉर एग्जांपल रेंट हो गया, हर महीने इतना रेंट हमको देना है, ओके, तो फिक्स नेचर के हो, तो उसको हम किस रेशो में बांटते, टाइम रेशो में। जैसे कि यहाँ पे example fix common charges like salary, office and administrative expense, rent, rates and taxes, printing and stationery, telephone, telegram and postage, depreciation, miscellaneous expense, ये फिक्स नेचर के हर महीने लगभग इतना होता ही है। तो आप उसको किस रेशियो में बांटोगे, time ratio. What do mean by time ratio? Incorporation के पहले का पीरियड कितना और इनकॉर्पोरेशन के बाद का पीरियड कितना। सपोज मैं कहता हूं कि हमारी कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई फर्स्ट ऑफ अगस्त को, तो और हमने टेक ओवर किए थे कोई रनिंग बिजनेस को first of April, April May June July, four month will be pre incorporation, post incorporation will be eight month, ratio will be four is to eight और you can say two is to four is to eight और you can say two is to four. Okay, तो ये आपने प्री और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड का टाइम बेसिस पे जो बांटे, that is time ratio. Okay, और जो सेल्स प्री और पोस्ट पीरियड में दैट इज सेल्स रेशियो। तो जो एक्सपेंसेस सेल्स से कनेक्टेड है that will be distributed in sales ratio, जो टाइम से कनेक्टेड है that will be distributed in time ratio. तो यहाँ पे ये कुछ हमने देखे, कुछ टाइम रेशियो में बटेंगे और कुछ किसमें बट रहे, सेल्स रेशियो में। उसके बाद हमारा के expenses exclusively, exclusively relating to pre incorporation period. तो कभी ऐसा होता है कि कुछ expenses exclusively pre incorporation period के थे, for example salary to partner, तो पार्टनर कंपनी में मैं तो डायरेक्टर होऊँगा, तो इसीलिए यहाँ पे पार्टनर को दिया आपने कोई उसको सैलरी, तो दैट इज प्री इनकॉर्पोरेशन। तो कभी कभी कुछ ऐसे खर्चे होते हैं तो एक्सक्लूसिवली प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड के होते। यहाँ पे देखेंगे मैं example, expenses exclusive relating to pre incorporation period, example interest on vendors capital. आपके पार्टनर्स थे, यहाँ पे कोई या वेंडर से जिनसे आपने टेक ओवर करे, ठीक है, जिनसे आपने टेक ओवर करे, इस वजह से इसके बारे में और मैं आपको डिटेल में अभी जब हम क्वेश्चंस करेंगे आपको इसमें मैं बताऊंगा इंटरेस्ट ऑन वेंडर्स क्या होता है ये। तो आपने क्या हुआ, किसी से आपने <clears throat> कोई बिजनेस को टेक ओवर करे तो भाई आपको अगर सपोज उसको कोई अमाउंट देना था, कोई अमाउंट देना था आपको, तो उसमें अमाउंट आपने डिले कर, तो वो इंटरेस्ट का एक अमाउंट होता है। तो इनकॉर्पोरेशन के पहले का था, आपने कब उसको, कभी कभी ये होता है कि इनकॉर्पोरेशन के बाद पेमेंट कर, तो कुछ पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में भी आता है। या कोई मैं सिंपल एग्जाम्पल देता हूँ आपको, जैसे कि सैलरी आपने पार्टनर को देना, तो वो तो पार्टनर पहले वाले बिजनेस में कंपनी में तो वो डायरेक्टर हो जाएगा ना, तो वो प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड में जाएगा। तो charge to pre incorporation period but if the purchase consideration is not paid on taking over the business, वही मैंने आप सभी का interest for the subsequent period is charge to post incorporation, वही मैंने आप सभी का। For example first of April को मैंने आपसे कोई बिजनेस को टेक ओवर करा, इस पर और डिटेल में आगे भी डिस्कशन होगा। तो फर्स्ट ऑफ अप्रैल को मैंने कोई आपसे बिजनेस टेक ओवर किया दस लाख रुपए, आपने कहा कि जुबैर सर ये दस लाख रुपए फर्स्ट ऑफ अप्रैल को दो, मैंने कहा फर्स्ट ऑफ अप्रैल को आपने कहा कि Zubair sir first of April twenty two को मैंने टेक ओवर किया, तो आप हमको टेन लाख रुपीज दो। मैंने कहा कि नहीं मैं थोड़े दिन बाद देता हूँ, तो आपने बोले सर इंटरेस्ट लगेगा टेन परसेंट, मैंने बोला ठीक है चलेगा, मगर कंपनी मेरी इनकॉर्पोरेटिव फर्स्ट ऑफ अगस्त ट्वेंटी टू को, तो यहाँ पे फोर मंथ्स हुए और ये पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में एट मंथ हुए। लेकिन सपोज मैं इंटरेस्ट यहाँ, यहाँ पे आपको अमाउंट दस लाख रुपए सपोज मैं आपको थर्टी सितंबर को दिया, तो मैंने तो एक अप्रैल को आपको देना चाहिए था पेमेंट दस लाख रुपए का, लेकिन मैं तीस सितंबर को छह महीने बाद दे रहा हूँ, तो छह महीने बाद दे रहा हूँ तो मेरे प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड में चार महीने आ गए और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड में कितने महीने आ गई, दो महीने आ गए आपके यहाँ पे ना। एक अगस्त के बाद मैंने तीस सितंबर को पे किया, तो जो छह महीने बाद पे किया तो प्री इनकॉर्पोरेशन में चार आ रहे और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में दो महीने बाद ही दे दिया, तो जो भी वो इंटरेस्ट का अमाउंट आएगा चार महीने फोर इस टू टू ऐसे में बटेगा। तो आपका ऐसा हो सकता है, इस पर आगे और डिस्कशन होगा जब क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। तो इस तरीके से आप लोग जो इंटरेस्ट का भी अमाउंट जो वेंडर जिससे आपने बिजनेस टेक ओवर करे वो उसको पैसे देना था, आपने तो एक अप्रैल को दे देना चाहिए था, लेकिन हमें एक अप्रैल को नहीं दे पाए, आपने बाद में दिए। सपोज आपने तीस सितंबर को दे दी, इनकॉर्पोरेशन के बाद दी, तो इनकॉर्पोरेशन के फोर इनकॉर्पोरेशन के पहले चार महीने था, मगर आपने इनकॉर्पोरेशन के बाद दो महीने में ही पे कर दी, तो मतलब दो महीने हुए थे, तो जो भी इंटरेस्ट का अमाउंट है फोर इस टू टू में वो बट जाएगा। ओके, अब आगे हमसे कहता है नेक्स्ट जो कहता है expenses exclusively relating to post incorporation. ये बहुत बार आता है इंस्टीट्यूट इसमें पूछ दिए कि वो एक्सपेंसेस है जो पोस्ट वो आपके इनकॉर्पोरेशन के बाद के exclusively. For example interest on debenture, कौन इशू करता है डिबेंचर? कंपनी इशू करती है, तो वो interest on debenture post incorporation, sorry okay. अब उसके बाद यहाँ पे <clears throat> उसके बाद हमने देखे कि डायरेक्टर्स को आपने कोई पेमेंट, डायरेक्टर्स फीस तो वो कंपनी में ही आता है ना, कंपनी ऑडिट वहां पे लिखा हुआ है कंपनी ऑडिट तो पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में आता है। तो ऐसी कोई चीज जो एक्सक्लूसिवली किससे रिलेटेड है, कंपनी से रिलेटेड है, तो वो पोस्ट इनकॉर्पोरेशन का कंपनी इनकॉर्पोरेट के बाद का खर्चा है।
एग्जाम्पल यहाँ पे expenses exclusively relating to the post incorporation period, example formation expenses, interest on debenture. अब कई बच्चे लोग सोचते फॉर्मेशन एक्सपेंसेस, अरे फॉर्मेशन एक्सपेंसेस वो कंपनी को फॉर्म करने के लिए करा गया था, तो इसीलिए वो कंपनी का ही खर्चा है, तो वो पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में जाएगा। फिर आपका interest on debenture, directors fee, directors remuneration, preliminary expenses, share issue expenses, फिर आपके प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस, फिर आपके share issue expenses, underwriting commission, उसके बाद discount on issue of securities. Okay, तो ये जो भी खर्चे, डिस्काउंट आप सिक्योरिटीज वैसे शेयर्स और डिस्काउंट पे इशू नहीं होते, डिबेंचर आपने डिस्काउंट पे इशू करे, तो ये सारे के सारे खर्चे किससे रिलेटेड, कंपनी की शेयर डिबेंचर जो सिक्योरिटीज कौन इशू करती है, कंपनी करती है। अंडरराइटर को कमीशन, भाई जो शेयर्स इशू करते, डिबेंचर इशू करते, वो अंडरराइटर को कमीशन देते, तो कौन करता है, कंपनी करता है। और उसके बाद शेयर इशू का एक्सपेंसेस, कोई और खर्चे शेयर इशू के वक्त आपको ब्रोकरेज का खर्चा हुआ तो कंपनी कर रहा है, तो वो पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड में जाएगा। Okay, so it will be charge to post incorporation period. अब उसके बाद वो आपसे कहता है ऑडिट फी। ऑडिट फी ख्याल रखना, अगर एग्जाम आपको क्वेश्चन में उसने कंपनी ऑडिट लिखा, कंपनी ऑडिट लिखा तो वो किस में जाएगा आपका, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में। कंपनी ऑडिट लिखा तो वो किस में जाएगा आपका, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में। और अगर वो टैक्स ऑडिट लिखा हुआ है तो वो किस में जाएगा आपका, सेल्स रेशियो में। तो याद रखना अगर आपको कंपनी ऑडिट लिखा हुआ है तो किस में जाएगा, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन। टैक्स ऑडिट लिखा तो कौन से रेशियो में जाएगा, सेल्स रेशियो में आपको बांटना रहेगा। उसके बाद यही मैंने जो पॉइंट आपसे ये वाला, interest on purchase consideration to vendor, आपने कोई बिजनेस परचेज करे, वो एग्जांपल जो मैंने आपसे दिया था अभी कि 10 लाख रुपए का हमने बिजनेस पर टेक ओवर करे, 1 अप्रैल को टेक ओवर करे, 1 अप्रैल को मुझे 10 लाख रुपए वेंडर को देना चाहिए था, लेकिन मैंने 30 सितंबर को दिया और कंपनी इनकॉर्पोरेट 1 अगस्त को, तो मेरे जो इनकॉर्पोरेशन के पहले का 4 महीने का पीरियड है और इनकॉर्पोरेशन के बाद वैसे तो 8 महीने, लेकिन पेमेंट मैंने जो वेंडर को 2 महीने बाद ही कर दिया था इनकॉर्पोरेशन के बाद 30 सितंबर को, इनकॉर्पोरेट 1 अगस्त को, जो इंटरेस्ट मेरा बटेगा वो इनकॉर्पोरेशन के पहले का 4 महीने और 2 महीने इनकॉर्पोरेशन के बाद का। तो वही चीज में से कह रहा है ये, from the date of acquisition of business to the date of incorporation वो प्री में जाएगा, from the date of incorporation to the date of payment वो कहां पे जाएगा, पोस्ट पीरियड में जाएगा। तो ये एडजस्टमेंट हम कब, ये इस तरीके से हम डिस्ट्रीब्यूट कब करते हुए, जब क्वेश्चन हमारा साइलेंट रहा, क्वेश्चन हमारा साइलेंट रहा तो हमको इस तरीके से बांटना रहेगा pre and post incorporation period में। लेकिन कभी कभी क्वेश्चन में स्पेसिफिकली कह दे, कह देता है कि पर्टिकुलर आइटम का किस तरीके से ट्रीटमेंट करना है। फॉर एग्जाम्पल उसने हमसे कहा कि रेंट वाला ही तो वैसे तो हम टाइम रेशियो में बांटेंगे क्योंकि मंथली हम देते हो उसको, टाइम रेशियो में उसको बांटो। लेकिन कभी हो सकता है कि क्वेश्चन में वो आपसे कह दे, क्या आपसे क्वेश्चन में कह दे, वो आपसे क्वेश्चन में ये कह दे कि ये बताओ, ये बताओ कि भाई हमको किस तरह की, ये उसने सपोज क्वेश्चन में आपसे कहा कि जो आपका रेंट था वो इनकॉर्पोरेशन के पहले जो था वो सिर्फ दो हज़ार रुपये पर मंथ था, बाद में वो तीन हज़ार रुपये हो गया। तो आपको उस तरीके से कैलकुलेट करना पड़ेगा कि इनकॉर्पोरेशन के पहले का कितना पीरियड था, उसमें कितना आपने रेंट दिया दो हज़ार के हिसाब से, बाद में तीन हज़ार हो गया तो कितना आ रहा है। ये कह सकते हैं कि सैलरी पहले जो थी उससे डबल होगी पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड में। ये स्पेसिफिकली वैसा भी कह सकते हैं कि इतने मंथ्स में इतनी थी फिर से डबल हुई, इतने मंथ्स में डबल थी, फिर उसके बाद वाले इतने इतने मंथ्स में ट्रिपल हो गई सैलरी, तो इस तरीके से भी आपको क्वेश्चन में कह सकता है। तो अगर आपको क्वेश्चन में स्पेसिफिकली इंफॉर्मेशन दी तो इस, उस इंफॉर्मेशन को अच्छे से पढ़ना और इंटरप्रेट करना है और वो इंटरप्रिटेशन करके आपको उसका ट्रीटमेंट करना रहेगा। लेकिन क्वेश्चन में आपको स्पेसिफिकली नहीं बोला पर्टिकुलर आइटम का कैसे ट्रीटमेंट करना, तो जो मैंने आपसे डिस्कस किया इस तरीके से हमको उसको बांटना रहेगा। तो यहाँ पे जैसे item for which specific details are given in the question must be apportion in accordance with that information. अगर स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन हमको दी हुई पर्टिकुलर आइटम के बारे में तो वो स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंगली हमको उसको डिस्ट्रीब्यूट करना रहेगा। ये बात आपको समझ में आई? ओके, तो अब इस पे हम लोग क्वेश्चन शुरू करते, बड़े सिंपल है। अब हमने जो अभी डिस्कस करा उस चीज़ को ध्यान में रखना। अब उस पर मैक्सिमम में इंस्टीट्यूट के, अ, मट-, मटेरियल जो उसी के क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किए हैं सारे। अब ध्यान से हर बात को मेरी आप सुनते जाएंगे, बहुत ही सिंपल चैप्टर है। यहाँ पे कहता है हमको <clears throat> Rama Udyog Limited was incorporated on 1st of August 2021. It had, it had, uh, running, uh, it had, uh, sorry, it had acquired a running business of Rama and Company with effect from 1st April 2021. सबसे पहले आपको दो चीज कैलकुलेट करना होता है, एक होता है टाइम रेशियो और एक होता है सेल्स रेशियो। तो इस क्वेश्चन में अगर देखें हमने, तो उन्होंने बिजनेस कब टेक ओवर करे, 1/4/2021, तो साल का खत्म होगा 31 मार्च 2022, और आपने इनकॉर्पोरेट हुई कंपनी फर्स्ट ऑफ अगस्त 21। तो टाइम रेशियो अगर मैं बोलूँ अप्रैल मई जून जुलाई 4 मंथ्स यहाँ पे आता है और 8 मंथ्स यहाँ पे आता है। सो इनकॉर्पोरेशन के पहले के 4 महीने और इनकॉर्पोरेशन के बाद के कितने आपके 8 महीने हो रहे हैं। तो आपका टाइम रेशियो आप बोलो फोर इज टू एट और you can say one is to two. Okay, अब आगे कहते हैं during the, uh, during the year twenty twenty, twenty one twenty two the total sales were rupees 36 lakh. The sales per month in the first half year, first half year were half of that they were in the later half year. अब अच्छे समझना, वो हमसे कहता है कि शुरुआत के जो आधे साल में जो सेल्स था वो, वो कितना था आपका, वो हा-, the sales per month in the first half year were half of that what later in the half year. तो मैं वो कहता है कि जो सेल्स सपोज यहाँ पे 2 था आगे चल के, तो यहाँ पर कितना था, 1 था। मतलब वो कह रहा है जी जो शुरुआत के 6 महीने में, अब इसको थोड़ा सा अच्छे समझना है इस पॉइंट को, वो आपसे कहता है कि शुरुआत के 6 महीने में, यहाँ पर अगर अपन देखें, ओके, यहाँ पर अगर अपन देखें शुरुआत के 6 महीने यहाँ पे होता है, okay, just give me 1 minute, और ये आगे के 6 महीने, तो जो सेल्स आपका इस पीरियड में जो सेल्स था उसका वो सेल्स यहाँ पे आधा था। तो सपोज अगर मैं कहता हूँ यहाँ पे सेल्स पर मंथ अगर मैं कहूँ तो 2 था, तो यहाँ पे 1 रहेगा <coughs> पर मंथ। तो मैंने कहा यहाँ पे मगर मेरे इनकॉर्पोरेशन के पहले तो 6 महीने नहीं हो रहे, वो तो 4 ही महीने हो रहे। तो मैंने कहा प्री इनकॉर्पोरेशन की अगर मैं बात करूँ, प्री इनकॉर्पोरेशन तो ये 4 ही महीने यहाँ पर हो रहे, तो ये प्री इनकॉर्पोरेशन वाले में ये 4 महीने यहाँ के आ रहे और ये 2 महीने भी आ रहे जब वो हाफ आपका था, और यहाँ से जब डबल हुआ वो तो पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में आया। तो प्री वाले पीरियड में फॉर ये जैसे च-, 4 मंथ्स आ रहा है और एक मंथ का आपका एक सेल है सपोज, तो ये 4 हो गया प्री। पोस्ट वाले अगर पीरियड में मैं बोलूँ तो आपका जो जब सेल जो आपके आगे के आधे महीने में जो था उसका आधा था, तो वो आधे वाले पीरियड में पोस्ट में भी दो महीने आ जा रहे, क्योंकि सितंबर तक आधा था, उसके बाद फिर डबल हुआ, तो अगस्त सितंबर, तो यहाँ पे टू मंथ्स में कैलकुलेट two months multiply by one था, उसके प्लस फिर डबल हो गया, तो six month multiply by two करो, तो इसको कैलकुलेट करो, two month multiply by one, so two plus six multiply by twelve, तो ये आ गया फोर्टीन। तो आपका जो सेल्स, आपका जो ये रेशो आ गया आपका four is to fourteen, sales ratio कितना आ गया आपका four is to fourteen, four is to fourteen बोलो और टू इज टू सेवन एक ही बात है। तो हमें और आपका, आपका टाइम रेशो जो आ गया, time ratio four is to eight, you can say one is to two, और जो आपका सेल्स रेशो आ गया that is four is to fourteen, you can say two is to seven. तो सबसे पहले क्वेश्चन में आपने टाइम रेशो और सेल्स रेशो को कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि जो आइटम हमको दिए रहते हैं उसको इसी रेशो में हमको बांटना रहता है। अब यहाँ पे उसने हमें वैसे आइटम तो बहुत सारे यहाँ पे उसने हमें दिया, जैसे कि यहाँ पे the net profit for the company rupees two lakh. अब इस चीज को पहले अच्छे से समझना, तो हमको क्या होता है कि ग्रॉस प्रॉफिट दिया होता है, वो ग्रॉस प्रॉफिट को हम सेल्स रेशियो में बांटते और उसके बाद क्या करते हैं, जो सारे आइटम जो हमारे रहते, जो टाइम से रिलेटेड टाइम रेशियो में, सेल्स से रिलेटेड सेल्स रेशियो में, जो पोस्ट पीरियड का एक्सक्लूसिव रहता है उसको पोस्ट पीरियड में, जो प्री पीरियड का एक्सक्लूसिव रहता है उसको प्री पीरियड में हम लेके जाते हैं। लेकिन इस क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो उसने हमको ग्रॉस प्रॉफिट नहीं दिया, उसने हमको नेट प्रॉफिट दिया। तो सिंपल सी चीज़ है, उसने हमको क्वेश्चन में अगर नेट प्रॉफिट दिया, मैं कहता हूँ कि मैंने यहाँ पे ये मेरा ट्रेडिंग पीनल है, तो यहाँ पे मेरा ग्रॉस प्रॉफिट है, ये ग्रॉस प्रॉफिट मैंने यहाँ पे लिखा, यहाँ पे नेट प्रॉफिट है। तो ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट होता है ग्रॉस प्रॉफिट, जिसको मैं सेल्स रेशियो में बांटता हूँ। लेकिन इस क्वेश्चन में मेरे को इसने नेट प्रॉफिट दिया और मुझे ग्रॉस प्रॉफिट पहले निकालना पड़ेगा। तो सिंपल सी चीज़ है, ये जो आपको नेट प्रॉफिट दो लाख रुपए दिया, इसमें सारे के सारे एक्सपेंसेस जो यहाँ के है, सारे के सारे, ये जो आपका नेट प्रॉफिट है, सारे के सारे एक्सपेंसेस जो है यहाँ पे आप क्या करोगे, इसको एड बैक करो तो ये आपका क्या आ जाएगा, ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो। ये क्या आ जाएगा आपका, sorry not gross profit, gross profit आपका आ जाएगा। तो ये नेट प्रॉफिट क्वेश्चन में दिया, इसलिए पहले अपने को ग्रॉस प्रॉफिट कैलकुलेट करना पड़ेगा, उसको आप सेल्स रेशियो में आप बांटोगे और उसके बाद फिर जो आपको आइटम, ये जो यहाँ पे बहुत से आइटम दिए, उसको जो भी जिससे रिलेटेड है उसके हिसाब से अकॉर्डिंगली हम उसको प्री और पोस्ट पीरियड में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो मैंने कहा कि पहले ग्रॉस प्रॉफिट कैसे निकालेंगे, कैलकुलेटर अपन <clears throat> कैलसी कैलसी कैलसी, okay just give me one minute, क्योंकि ना कैलकुलेटर में वो बैग में रह गया। ओके, जो just give me one minute, okay so <clears throat> ओके सॉरी, सो यहाँ पे हम देखेंगे <clears throat> कि यहाँ पे जो हमारा नेट प्रॉफिट कितना था, हमारा नेट प्रॉफिट जो हमको यहाँ पे दिया हुआ है टू लाख रुपीज। तो इसी टू लाख रुपीज में आप ये एक्सपेंसेस को क्या करोगे, ऐड करो। सो ये two lakh rupees, two lakhs plus net profit is two lakhs, so two lakhs plus यहाँ पे आप एक्सपेंस देखेंगे one lakh twenty three thousand plus one lakh twenty three thousand plus directors fees fifty thousand plus twelve thousand plus seventy eight thousand plus seventy two thousand plus interest to vendor up to thirty first August, ठीक है, फाइव थाउजेंड। तो मैंने क्या किया, उस नेट प्रॉफिट में सारे के सारे एक्सपेंस ऐड किया। तो आप इस चीज को समझना, ये नेट प्रॉफिट था, इस नेट प्रॉफिट में हमने क्या करे, सारे के सारे एक्सपेंस को ऐड करे, ये नेट प्रॉफिट में सारे एक्सपेंस को ऐड करे तो ये ग्रॉस प्रॉफिट पे आ गए। तो ये आपका नेट प्रॉफिट था, आपका इस नेट प्रॉफिट में सारे एक्सपेंस को ऐड करे, आपने इनडायरेक्ट एक्सपेंस दिए हुए, तो आप एक ग्रॉस प्रॉफिट पे आ गए, वो आता है ये नेट प्रॉफिट में एक्सपेंस ऐड करो तो दैट्स कम five lakh forty thousand, five lakh forty thousand. और ग्रॉस प्रॉफिट को किस रेशियो में बांटते, सेल्स रेशियो, वो टू इज टू सेवन। तो टू इज टू सेवन में प्री और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड में हमने बांट दिया उसको। उसके बाद फिर आपको पहला आइटम जो यहाँ पे दिया हुआ है आपका डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन कितने वन लाख ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, वो टाइम से रिलेटेड होता है तो टाइम रेशियो में जाएगा। So one lakh twenty three thousand को one is to two, time ratio one is to two है, तो वन इज टू टू में बांटे forty one thousand eighty two thousand. Directors fees exclusively ये पोस्ट पीरियड से रिलेटेड होता है, तो ये डायरेक्टर्स फीस को आपने पोस्ट पीरियड में लेकर चले गए फिफ्टी थाउजेंड। प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कंपनी को इनकॉर्पोरेशन के जो खर्चे बारह हजार रुपए, तो ये आपका कंपनी से रिलेटेड, इसलिए कहाँ जाएगा पोस्ट पीरियड में। उसके बाद ऑफिस एक्सपेंसेस टाइम से रिलेटेड है तो टाइम रेशियो में आपको ये ख्याल रखना, जो सेल्स से रिलेटेड तो ये सेल्स रेशियो में, और फिर पोस्ट से रिलेटेड पोस्ट, अदरवाइज तो टाइम रेशियो में बांटते जाना। तो one is to two time ratio twenty six thousand fifty two thousand. उसके बाद selling expenses seventy two thousand, sales से रिलेटेड सेलिंग एक्सपेंस तो सेल्स रेशियो में जाएगा। तो ये आपने सेवेंटी टू थाउजेंड को जो आपका सेल्स रेशियो था टू इज टू सेवन, इसको टू इज टू सेवन में बांटे सिक्सटीन थाउजेंड और fifty six thousand. Interest to vendors जो है आपका अप टू अगस्त थर्टी वन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अब ये चीज को समझना, ये कब तक का इंटरेस्ट है, थर्टी फर्स्ट अगस्त को।
कंपनी कब इनकॉर्पोरेट हुई? फर्स्ट ऑफ अगस्त को। तो आपको पता है इंटरेस्ट टू वेंडर क्या होता है, जब आपने टेक ओवर किए थे कोई बिजनेस को, यहाँ से आपका डिसाइड होगा कोई अमाउंट उनको देना, तो अमाउंट आप नहीं दे पाए और आपने अमाउंट कब दे पे करे, थर्टी फर्स्ट अगस्त यहाँ पे पे करे, थर्टी फर्स्ट अगस्त को यहाँ पे पे करे आपने, थर्टी फर्स्ट अगस्त आपने यहाँ पर उसको पे किए। सो क्या हुआ इसमें कि आपने तो इनकॉर्पोरेशन के बाद एक महीना चले गया, तो पांच हजार रुपए को ये चार मंथ इनकॉर्पोरेशन के पहले के और एक महीने बाद यहाँ पे पे करे, एक महीने बाद यहाँ पर वो चले गया, तो फोर इस टू वन में आप उसको बांटोगे। तो पांच हजार रुपए को आपने फोर इस टू वन में जब आपने बांटे, that's four thousand and one thousand. तो आपने ग्रॉस प्रॉफिट में से इन एक्सपेंसेस को माइनस करें, ये ग्रॉस प्रॉफिट में से इन एक्सपेंस को माइनस करें, तो प्री इनकॉर्पोरेशन में आपका प्रॉफिट आया थर्टी थ्री थाउजेंड और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में one lakh sixty seven thousand. तो ये ट्रांसफर होगा कैपिटल रिजर्व और it will transfer to profit and loss account. Okay, तो यहाँ पे उसने रेशियो कैलकुलेट किया, मैंने ऊपर कैलकुलेट कर चुका था टू इस टू सेवन और one is to two. Okay, now come to question number two. <clears throat> Okay, so Lotus Limited was incorporated on 1st of July 2021 to acquire running business to uh, acquire running business fill goods with effect from 1st April 2021 during the year. अब आप देखो कंपनी कब इनकॉर्पोरेट हुई, एक जुलाई, एक जुलाई 2021 को ही। टेक ओवर कब करे आपने, वन फोर ट्वेंटी वन को। साल कब खत्म हुआ, इकतीस मार्च 2021 को। सो आपका प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड कितना रहा, अप्रैल मई जून, थ्री मंथ। पोस्ट इनकॉर्पोरेशन कितना होगा, नाइन मंथ। तो you can say one is to three जो हो गया आपका टाइम रेशियो। तो यहाँ पे देखो टाइम रेशियो उन्होंने कैलकुलेट करेंगे, किधर गया टाइम रेशियो, वन इज टू थ्री, ये रहा time ratio one is to three. Okay, so time ratio आपने कैलकुलेट कर ली, टाइम रेशियो मैं लिख देता हूँ, time ratio one is to three. Sales ratio भी देख लेंगे। अब आगे हमसे कहते हैं कि during the year twenty one twenty two the total sales were rupees forty eight lakh, of which rupees nine lakh sixty thousand were for the first six month. अभी समझना इस तारीख को, इस पॉइंट को। कंपनी कब इनकॉर्पोरेट हुई, एक जुलाई को इनकॉर्पोरेट हुई कंपनी। अब इस चीज को समझेंगे, एक जुलाई को कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई बेटा। अब क्या हुआ यहाँ पे, एक जुलाई को इनकॉर्पोरेट हुई, लेकिन उसने हमको क्या पूरे साल का सेल्स कितना था, फोर्टी एट लैक्स पूरे साल का सेल्स था। इसमें प्री इनकॉर्पोरेशन का हटा दो तो वो पोस्ट इनकॉर्पोरेशन का आ जाएगा आपका सेल्स कितना है। तो प्री इनकॉर्पोरेशन का सेल्स कितना है, nine lakh sixty thousand is for the first six month, nine lakh sixty thousand is for the first six month. आपका इनकॉर्पोरेट है एक जुलाई को, सर अप्रैल मई जून, तो तीन महीने का कितना, अगर नौ लाख साठ हजार रुपए छह महीने का, तो तीन महीने का कितना, four lakh eighty thousand, four lakh eighty thousand. So forty eight lakhs minus four lakh eighty thousand, that's come forty three lakh twenty thousand. So ये जो फोर लाख एटी प्री पीरियड का हुआ, ये पोस्ट पीरियड का हुआ। तो इसमें अगर अपन इसको अगर रेशो वाइज देखो तो ये आता है आपका one is to nine, one is to nine.
तो आप सेल्स रेशियो को, सेल्स रेशियो आपका वन इज टू नाइन, तो आपका, आप टाइम से related one is to three, time ratio one is to three and sales ratio is one is to nine. अब उसने अपने को यहाँ पे क्वेश्चन में दिया gross profit of the company, the gross profit of the company rupees seven lakh eighty one thousand six hundred. तो आपका ग्रॉस प्रॉफिट कितना हुआ बच्चों, seven lakh eighty one six hundred. तो ये ग्रॉस प्रॉफिट को किस रेशियो में बांटेंगे, gross profit ratio, gross profit को किस में बांटेंगे, सॉरी सेल्स रेशियो में। तो सेल्स रेशियो हमारा कितना यहाँ पे है वन इज टू नाइन। तो seven lakh eighty one thousand six hundred ये सेल्स रेशियो जो कि वन इज टू नाइन है, उसमें बटा सेवेंटी एट वन सिक्सटी और seven lakh three thousand four hundred and forty. अब यहाँ पे एक एक आइटम देखिए, डायरेक्टर्स किससे रिलेटेड होता है, एक्सक्लूसिवली कंपनी से रिलेटेड है डायरेक्टर, फिर it will go to post incorporation period. तो वो दिया आपको सिक्सटी थाउजेंड, ये पोस्ट पीरियड में, ये पोस्ट पीरियड में आ गया आपका सिक्सटी थाउजेंड। उसके बाद आपको दिया एडवर्टीजमेंट, एडवर्टाइजिंग है फोर्टी एट थाउजेंड, लेकिन एडवर्टीजमेंट वैसे जनरली तो सेल्स रेशियो में जाता है क्योंकि सेल्स से कनेक्टेड होता है, जितना एडवर्टीजमेंट करो उतना सेल्स बढ़ता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा अलग है। क्यों? वो हमसे कहता है under a contract, under a contract वो क्या कह रहा है, under a contract amounted to rupees four thousand per month. मतलब यहाँ पे आप उसको सेल्स रेशियो में नहीं बांट सकते। वो कहता है कि कॉन्ट्रैक्ट है कि हर महीने चार हजार रुपये हमको उसको देना है, हर महीने कितना देना है उसको, चार हजार रुपये उसको हमको देना है, वो मतलब फिक्स्ड है ये। तो फिक्स्ड रेशियो में चार हजार पर मंथ, बारह महीने का फोर्टी एट थाउजेंड, तो इनकॉर्पोरेशन के पहले के तीन महीने तो चार हजार मल्टीप्लाई बाय तीन, बारह हजार रुपये प्री में आ जाएगा आप लोगों का। तो ये जो फोर्टी एट थाउजेंड उन्होंने, ये बैड डेट वाला पॉइंट, अच्छा मैंने बैड डेट वाला, एक सेकेंड, ये बैड डेट पे टिक कैसे कर दिया, बैड डेट वाला पॉइंट बोला नहीं ना मैंने, ठीक है मैं बोल देता, एनीवेज उसका अपन देखते हैं। यहाँ पे आ जाओ। अब मैंने कहा एडवर्टीजमेंट, तो ये आपका टाइम रेशियो, वैसे टाइम रेशियो में नहीं जाता है जनरली, टाइम रेशियो में जनरली नहीं जाता। क्यों नहीं जाता सर? क्योंकि जितना एडवर्टीजमेंट उतना सेल्स, लेकिन यहाँ पे टाइम रेशियो में जा, वो, वो सेल्स रेशियो में जाता है, जितना एडवर्टीजमेंट उतना सेल्स, सेल्स रेशियो में जाता है। लेकिन यहाँ पे टाइम रेशियो में जाने का कोई रीजन है, क्योंकि वो जो एक्सपेंसेस है वो इस तरीके से है कि उसने बोला कि under a contract, under a contract का मतलब यहाँ पे वो कॉन्ट्रैक्ट ऐसा कि हर महीने चार हजार रुपए दे, मतलब टाइम बेसिस पे पेमेंट है उसकी, तो टाइम रेशियो, इसीलिए उसने इसको यहाँ पे टाइम रेशियो में बांटा है one is to three, that is twelve thousand and thirty six thousand. अब बैड डेट किससे रिलेटेड होता है बच्चों? बैड डेट रिलेटेड होता है सेल्स से रिलेटेड, इसलिए वो सेल्स रेशियो में आपका जाएगा। So fourteen thousand four hundred sales ratio जो आपका वन इज टू नाइन, उसमें उसने बांटा one four four zero one two nine six zero. फिर हमें कहते हैं salary and general expenses rupees two lakh fifty six thousand. तो जो आपका सैलरी और जनरल एक्सपेंसेस है rupees two lakh fifty six thousand, वो आपका टाइम रेशियो में जाएगा। तो टाइम रेशियो आपका one is to three, sixty four thousand और one lakh ninety two thousand. Okay, उसके बाद आपका preliminary expenses return off, preliminary expenses आपका कितना है? प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस ट्वेंटी थाउजेंड, वो किससे रिलेटेड है? कंपनी से रिलेटेड है। तो पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड में आएगा ट्वेंटी थाउजेंड, पोस्ट में ट्वेंटी थाउजेंड।
Now donation to political party given by, given by, given by the company. Company ने वो डोनेशन दी, तो इसलिए ये बीस हजार रुपये कौन से पीरियड में जाएगा? ये बीस हजार रुपये आपका जाएगा पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड में। तो ये प्री इनकॉर्पोरेशन का ग्रॉस प्रॉफिट, ये पोस्ट का, इसमें से ये आपने एक्सपेंस माइनस करे तो ये प्रॉफिट आ गया। सो कैपिटल नेचर का प्रॉफिट, ये कैपिटल कैपिटल रिजर्व, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। इतना सिंपल है, उसमें कुछ है ही नहीं इसमें, वेरी सिंपल। ओके, अब उसके बाद यहाँ पे इसने ये sales ratio time ratio calculate कर रखा। Now come to question number 3। Okay, the promoters of Glorious Limited took over on behalf of the company running business with effect from 1st of April 2021. The company got incorporated on 1st August 2021. तो यहाँ पे आपने कब उसको, कब उसे टेक ओवर किया आपने? हमने उसको टेक ओवर किए running business 1st of April 21. Incorporate कब हुई? 1st of August 21. Okay, the annual account were made up up to 31st March 22, 31st March 22. तो इस पीरियड में कितना आ गया? अप्रैल मई जून जुलाई 4 मंथ। इस पीरियड में कितना आ गया? 8 month. Uh, 20, which reveal that the sales for the whole year total rupees 1600 lakhs, out of which sales till 31st July, 31st July 21 were rupees 4. अभी कह रहे टोटल सेल सिक्स सिक्सटीन हंड्रेड लैक्स था, 1600 में से बोलते हैं कि ये 31 जुलाई तक ही दी, मतलब इनकॉर्पोरेशन तक ही का उसने सेल्स दिया 400। तो ये प्री वाला सेल्स है, ये पोस्ट वाला सेल्स आ गया आपका 1200। कितना सिंपल है, ये पोस्ट वाला सेल 1200, तो रेशियो हो गया वन इज टू थ्री। तो आपका सेल्स रेशियो जो है, आपका sales ratio is one is to three. तो देखो इसे कैलकुलेट किया होगा सेल्स रेशियो वन इज टू थ्री। अब टाइम रेशियो भी निकल सकता, टाइम रेशियो तो ये सिंपल है फोर इज टू एट, तो you can say time ratio is four is to eight और you can say one is to two. तो टाइम रेशियो इज वन इज टू टू हो गया। आपने एक बार सेल्स रेशियो टाइम रेशियो निकाली तो उसके बाद कुछ भी नहीं है। तो क्या है, the company got incorporated on first August 21, the annual accounts were made up to thirty first March 22, which reveal that the sales for the whole year total, अच्छा पढ़ चुका, total rupees 1600 lakh, out of which sales till 31st July 21 were for rupees 400 lakhs, gross profit ratio was 25%. ठीक है, the expenses from 1st April 21 to 31st March 22 were as follow. पहले समझना कि आपका जो सेल्स था वो 1600 लैक्स था, ग्रॉस प्रॉफिट इस आपका है 25%, तो 1600 का 25% कितना होता है 400। ये 400 लैक्स जो आया इसको अपन ग्रॉस प्रॉफिट को किस रेशियो में बांटते हैं? सेल्स रेशियो में। तो सेल्स रेशियो है वन इज टू थ्री। तो देखो 400 को उसने सेल्स रेशियो 1 आजा भाई वन इज टू थ्री में बांटा, 100 और ये 300। ओके, उसके बाद हमसे अब यहाँ पे एक्सपेंस दिए हुए एक एक करके उसको देखो आप, पहले आपका से, ये आपके सैलरीज किस में जाएगा, टाइम रेशो में, रेंट किसका, टाइम रेशो। अब उसके बाद sundry office expense time ratio, travelling commission तो ये आपका जाएगा sales ratio, discount allowed sales ratio क्योंकि सेल्स से रिलेटेड है, बैड डेप्ट sales ratio, director post period, tax audit sales ratio, depreciation on machinery time ratio, debenture interest post period. तो आप देखो यहाँ पे इसको इसी तरह बांटा, सैलरीज को टाइम रेशो में से, टाइम रेशो अपना कितना आता है वन इज टू टू, तो twenty three forty six, rent rates time ratio eight और sixteen, sundry office expense time ratio बाईस और forty four, commission sales ratio one is to three, four is to twelve, फिर discount allow sales ratio one is to three, three और नाइन, ये सब मॉडल के क्वेश्चन है। उसके बाद बैड डेप्ट सेल्स से रिलेटेड सेल्स रेशो, अ, आपका one is to three, one और three, directors post period twenty five, tax audit fees sales ratio one is to three, two point two five और six point seven five, depreciation तो आपका टाइम से one is to two time ratio four और एट, डिबेंचर इंटरेस्ट वो आपका पोस्ट पीरियड में जाएगा इलेवन। तो आपने ग्रॉस प्रॉफिट में से ये सारे के सारे एक्सपेंस क्या करें माइनस, तो ये आपका आ गया प्रॉफिट, ये कैपिटल रिजर्व और ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाएगा। Simple. Question number four, Inder and Vishnu working in a partnership registered a joint stock company under the name Fellow Travelers Limited on May 31st, 2021. To take over their existing business, it was agreed that they would take over the assets of the partnership from January 1st, 2021 for a sum of rupees 3 lakh, and then until the amount was discharged, they would pay interest on the amount at the at a rate of 6% per annum. The amount was paid on 30 June 21. अब इस चीज को अच्छे से समझना, उन्होंने कब कंपनी को इनकॉर्पोरेट करे, कंपनी को इनकॉर्पोरेट करे जो डेट दी है यहाँ पे, वो कंपनी को इनकॉर्पोरेट करे थर्टी फर्स्ट मई को, और टेक ओवर कब करे थे उन्होंने, टेक ओवर करे थे फर्स्ट ऑफ जनवरी को। तो फर्स्ट ऑफ जनवरी 2021 को यहाँ, और थर्टी फर्स्ट ऑफ मई को इनकॉर्पोरेट हुआ था। तो यहाँ पे first of January 21, thirty first of May 21 यहाँ पे इनकॉर्पोरेट हुआ। <coughs> तो जब ये कंपनी यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मई को इनकॉर्पोरेट हुई, लेकिन जब आपने जो वेंडर था जिससे ये टेक ओवर हुई तो क्या अग्री हुआ था कि थ्री लाख रुपीज हम उनको देंगे, लेकिन तीन लाख रुपए अगर हमने फर्स्ट ऑफ जनवरी को नहीं दे पाए तो उस पर क्या देना रहेगा हमको, इंटरेस्ट। क्या रेट से इंटरेस्ट देना पड़ेगा, सिक्स परसेंट। और एक्चुअल में पेमेंट कब हुई, तीस जून, यहाँ पे पेमेंट हुई थर्टी ऑफ जून ट्वेंटी वन को पेमेंट हुई। इसका मतलब तीन लाख रुपए पे, तीन लाख रुपए पे छह परसेंट आपने कब दिए? अगर आप देते फर्स्ट ऑफ जनवरी को तो कोई इंटरेस्ट नहीं लगता। पे कब करे आपने? थर्टीथ ऑफ जून को, मतलब छह महीने बाद, तो तीन लाख का छह परसेंट छह महीने के लिए तो वो आता है नौ हजार रुपए। तो ये टोटल पीरियड का जो इंटरेस्ट आपने छह महीने का जो आपने दी वो आपने दी nine thousand rupees, nine thousand rupees ये दी। लेकिन इसमें से मैं देखा जाए अगर तो चार महीने ऐसे जो इनकॉर्पोरेशन के पहले, पांच महीने, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, फाइव मंथ्स इनकॉर्पोरेशन के पहले, वन मंथ इनकॉर्पोरेशन की बात, इनकॉर्पोरेशन के बाद में से और पीरियड है, लेकिन पेमेंट की बात करो जो उन्होंने पेमेंट ये डिस्चार्ज करे परचेज कंसिडरेशन थर्टीथ ऑफ जून को, तो वो इनकॉर्पोरेशन के इमीडिएटली एक महीने बात करे, लेकिन देना एक्चुअल में कब था उनको? फर्स्ट ऑफ जनवरी ट्वेंटी वन को। तो ये जो आपका नौ हजार रुपये फाइव टू वन रेशियो में इसको अपन बांटेंगे तो that will come seven thousand, seven thousand five hundred और one thousand five hundred, seven thousand five hundred और वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो इस तरीके से वो बटेगा। तो आप यहाँ पे देखोगे उसने अपने को यहाँ पे दिया भी क्वेश्चन में interest on purchase consideration up to thirty June twenty one, तो नौ हजार रुपए कैसे आए वो? तीन लाख का छह परसेंट छह महीने के लिए। ओके, फिर आगे क्वेश्चन में कहता है हमसे the to discharge purchase consideration the company issue twenty thousand equity share of rupees ten each at a premium of rupees 1 each and allotted 7% debenture of the face value of rupees one lakh fifty thousand to the vendor at par. Fellow Travelers Limited gives you the following information for the year ended 31st December 2021 was as follow. अब उसने इंफॉर्मेशन दिया purchase including inventory one lakh forty thousand, sales first January to thirty first May sixty thousand, first June to thirty first December one lakh twenty thousand. अब यहाँ पे सेल्स रेशियो तो यही निकल आ जाएगा ना, उसमें क्या है, ये सेल्स रेशियो यही निकल आ जाएगा, ये सिक्सटी थाउजेंड इनकॉर्पोरेशन के पहले का, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड इनकॉर्पोरेशन के बाद का, सिक्स इज टू ट्वेल्व और you can say one is to two. Time ratio भी निकल आएगा थर्टी फर्स्ट मई मतलब पांच महीने और इनकॉर्पोरेशन के बाद सात महीने, तो फाइव इज टू सेवन ये टाइम रेशियो भी निकल आया। Closing inventory in and twenty five thousand. अगर अब इस क्वेश्चन में हम लोग देखें तो ग्रॉस प्रॉफिट डायरेक्टली उसने हमको निकाल के नहीं दिया, उसने क्या किया हम लोगों के परचेज दिया इंक्लूडिंग इन्वेंट्री मतलब ओपनिंग स्टॉक, उसमें सेल्स दिया, क्लोजिंग स्टॉक दिया, लेकिन उसने डायरेक्ट हम लोग को यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट नहीं निकाला <coughs> के दिया। ये सब इंस्टीट्यूट के मटेरियल के क्वेश्चन है, ग्रॉस प्रॉफिट निकाल के नहीं दिया उसने, तो हमको निकालना पड़ेगा। अब उसने वहां पे आगे दिए freight and carriage, salaries and wages, debenture interest, depreciation, interest on purchase consideration up to 30 June 21, selling commission, directors fees, preliminary expense, provision for tax. इस पे मैं आता हूँ, ये आइटम बहुत सिंपल है। अब उसने मगर यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है, कि यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट कैसे निकालूं, ग्रॉस प्रॉफिट कैसे निकालूं, तो एक्चुअली इंस्टीट्यूट क्या करती है, पूरा काम करी नहीं उन्होंने, उन्होंने यहाँ पे लिख दिए ग्रॉस प्रॉफिट, ये ट्वे-, ये ग्रॉस प्रॉफिट उन्होंने ठीक है वो सेल्स रेशियो में बटेगा और ठीक है, लेकिन सेल्स रेशियो वन इस टू टू है तो उन्होंने ये ट्वेंटी थाउजेंड है फोर्टी, तो भाई साहब ये ग्रॉस प्रॉफिट सिक्सटी थाउजेंड आया कहाँ से वो तो बताओ, वो तो बताओ। तो इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे बताई नहीं, उनके मटेरियल का क्वेश्चन सिक्सटी ग्रॉस प्रॉफिट आया कहाँ से, वर्किंग नोट ही बता दो, वो भी नहीं बताए। पहले क्या होता था, उन्होंने पहले के क्वेश्चन ऐसे ही, पहले क्वेश्चन था टी फॉर्म में था तो वहाँ ट्रेडिंग पीएनएल बताया तो वहाँ ग्रॉस प्रॉफिट दिख रहा था। अब चलो भाई टी फॉर्म से हटाया उन्होंने वहाँ पे, तो मगर यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट की वर्किंग नोट बना, उन्होंने नहीं बनाई है तो बता दो, वो भी नहीं बताए। अभी देखो ग्रॉस प्रॉफिट कैसे आया, ये आपका ओपनिंग स्टॉक इंक्लूडिंग परचेज एक लाख चालीस हजार, सेल्स आपका sixty thousand plus one lakh twenty thousand, तो ये आ गया आपका वन लाख एटी थाउजेंड। उसके बाद क्लोजिंग इन्वेंट्री आपका पच्चीस हजार रुपये। अब ध्यान से ये जो एक्सपेंसेस यहाँ पे एक्सपेंसेस में जो फ्रेट एंड कैरेज उन्होंने लिखे ना, ये डायरेक्ट एक्सपेंस है बच्चों, तो ये पांच हजार रुपये यहाँ पर आएगा, ये ग्रॉस प्रॉफिट आया आपका। सो one lakh eighty plus twenty five minus one forty minus five thousand, तो ये आपका ग्रॉस प्रॉफिट आया सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। ये क्या आपका ग्रॉस प्रॉफिट आया सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। तो ये ग्रॉस प्रॉफिट किस रेशियो में बटेगा, सेल्स रेशियो में। तो यहाँ पर ग्रॉस प्रॉफिट निकाल के नहीं दिया, हमने निकाले। तो gross profit sixty thousand one is to two में, ये सेल्स रेशियो ट्वेंटी थाउजेंड फोर्टी थाउजेंड। फिर उसके बाद उन्होंने सैलरी और कुछ एडजस्टमेंट या आगे क्वेश्चन एडजस्टमेंट वाले भी don't worry. Salaries and wages या आप जाएंगे टाइम रेशियो में तो टेन थाउजेंड को उन्होंने ये फ्रेट आपने यूज कर ली है यहाँ पे, ग्रॉस प्रॉफिट निकालने के बाद फ्रेट यूज हो गया। अब यहाँ पे टेन थाउजेंड ये टाइम रेशियो में देखेंगे आप यहाँ पे, अच्छा इन्होंने ऐसा टाइम बेसिस पे जो ये दस हजार टाइम रेशियो वाला है, उसके बाद ये डिबेंचर इंटरेस्ट, ये तो टाइम रेशियो ये किस में जाएगा, डिबेंचर इंटरेस्ट पोस्ट में, डेप्रिसिएशन टाइम रेशियो ये इंटरेस्ट फाइव टू वन में जाएगा, आपको बताया मैंने पेमेंट तीस जून को ही। Selling commission, sales ratio, directors fees post, preliminary expense post, provision for taxes entirely related with company, ये भी किस में जाएगा, पोस्ट। तो एग्जामिनेशन में जरूरी नहीं कि आप ऐसे पोस्ट वाले एक जगह, टाइम वाले एक जगह, सेल्स वाले एक जगह, ऐसा जरूरी नहीं, इस सीक्वेंस में भी लिख सकते हैं। तो ये टाइम रेशियो वाला आपका ये दस हज़ार था और ये डेप्री टाइम रेशियो दस हज़ार और ये एक हज़ार, ये आप दस हज़ार और एक हज़ार, टाइम रेशियो फाइव टू सेवन इस तरह बढ़े, ज़रूरी नहीं है ऐसा, आप सीक्वेंस में भी लिखे तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपके जो प-, सेल्स रेशियो वाला एक नौ हज़ार एक है आपका, सेल्स रेशियो वाला एक नौ हज़ार, तो वन इस टू टू है तो तीन हज़ार और छः हज़ार। उसके बाद यहाँ पे ये जो पोस्ट वाला मैंने लिखा तीन, छः सौ, नौ सौ और ये छः हज़ार और ऊपर फाइव टू फाइव जीरो, तो फाइव टू फाइव जीरो छः सौ और आपका ये अच्छा ये फिर आपका प्रीलिमिनरी एक्सपेंस नौ सौ और ये पोस्ट छः हज़ार। एक ही बात, डोंट वरी ना, एक एक जगह उसने पोस्ट एक जगह, फिर आप उन्होंने उसके बाद जो सेल्स रेशो में वो टाइम रेशो उस तरह से बांट दी उन्होंने एक एक जगह, लेकिन इट्स ओके, आप सीक्वेंस में ही चलना, ओके। और जो ये आपका था इंटरेस्ट टू वेंडर जो पे करे आपका फाइव टू वन था, फाइव टू वन कैसे आया वो आपको पता है, नौ हज़ार था, फाइव टू वन कैसे है वो इंपॉर्टेंट है। फाइव टू, अ, वन कैसे है यहाँ पे, फाइव टू वन ऐसा है कि आपका थर्टीथ ऑफ, आपका थर्टीथ ऑफ जून का आपने पे करे, थर्टीथ ऑफ जून को वहाँ पे पे करे, तो थर्टीथ ऑफ जून इनकॉर्पोरेशन इकतीस मई को, तो इनकॉर्पोरेशन के हुए बाद एक महीने में पे करती, लेकिन एक्चुअल में एक जनवरी को पे करना था, तो एक जनवरी को उन्होंने क्या पे कर पाए थे कि एक जनवरी को उन्होंने पे नहीं करे, तो छः महीने बाद पे करे, तो पाँच महीने इनकॉर्पोरेशन के पहले, इनकॉर्पोरेशन के बाद एक महीना आ रहा है, इसलिए फाइव टू वन है। ओके, अब उसके बाद ये आप सारी चीज़ें होगी। ओके, तो इन्होंने बांटे, ये आपका प्री प्री और ये post, pre incorporation profit will transfer to capital reserve, post will transfer to profit and loss account. ये time ratio five to seven, one is to two. अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग चीज इस क्वेश्चन में उन्होंने हमसे और क्या चीज पूछे, उन्होंने हमसे क्वेश्चन में पूछे थे एक्सट्रैक्ट भी पूछे। देखेंगे यहाँ पे, prepare statement apportioning the expenses and calculate profit और loss for the post and pre incorporation period, also show how this figure would appear in the balance sheet. Balance sheet में कैसी अपीयर होगी, तो आप इस चीज को समझना। पहले मैं प्रॉफिट की बात कर लूं, ये pre incorporation four sorry four nine one seven, four nine one seven और ये one three thirteen thousand three hundred and thirty three. तो आप अगर बैलेंस शीट आप रिजर्व एंड सरप्लस की पहले बात करते हैं तो रिजर्व एंड सरप्लस में आप देखो नोट नंबर टू, ये प्री इनकॉर्पोरेशन, आप इसको यहाँ पे कैपिटल रिजर्व भी लिख सकते हैं, capital reserve four nine one four nine one seven और ये profit and loss thirteen thousand three hundred thirty three. अब आप इसको देख के घबराना मत, सिक्योरिटी प्रीमियम कहाँ से है, क्वेश्चन में यहाँ पे शुरू में बोला कि उन लोगों ने शेयर्स इशू करे थे बीस हजार, दस रुपए का एक था, तो शेयर कैपिटल में बीस हजार मल्टीप्लाई बाय दस कितना आएगा, बीस हजार मल्टीप्लाई बाय दस कितना आएगा, दो लाख। और यहाँ पे एक रुपए प्रीमियम का, तो सिक्योरिटी प्रीमियम एक रुपए एक शेयर पे एक रुपए, तो बीस हजार सिक्योरिटी प्रीमियम, तो बीस हजार रुपए यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम है उन्होंने ले ली और ये शेयर कैपिटल दो लाख रुपए। उसके बाद डिबेंचर्स भी इन्होंने इशू करे, डिबेंचर्स कितने के इशू करे, एक लाख पचास हजार के पार पे, तो यहाँ पे पार पे एक लाख पचास हजार के पार पे, तो ये गए एक लाख पचास हजार यहाँ पे इन्होंने बताया one lakh fifty thousand. Okay, एक और चीज ठीक है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, उस पर अपन डिस्कस करते पहले यहाँ पे इसको अपन ये देख लेंगे आप, नोट वन आपका ये दो लाख रुपए share capital, reserve and surplus और लॉन्ग टर्म बोरोइंग। अब जो आपका यहाँ पे ये जो ये जो था आपका सिक्स थाउजेंड रुपीज का प्रोविजन फॉर टैक्स था, उसकी क्या एंट्री पास करते, profit and loss account debit to provision for tax. तो आपने यहाँ पे जब प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करे छह हजार रुपये यहाँ पे लिए, लेकिन provision for tax will be reflected आपका लाइबिलिटी साइड में शॉर्ट टर्म प्रोविजन में आएगा छह हजार रुपये, तो ये छह हजार रुपये यहाँ पे भी रिफ्लेक्ट होंगे, तो provision for tax second effect है उसका। ओके, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन हो सकता है कि एग्जामिनेशन में इंस्टीट्यूट आपसे पूछ ले। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ? मेरी आवाज़ शायद थोड़ी सी स्लो आया था, I am really sorry, थोड़ा सा आवाज़ आज Okay, ABC Limited was incorporated on 1st of May 2021 to take over the business of DEF and company from 1st of January 2021. Date कैसे लिखी? अच्छा, इनकॉर्पोरेट है यहाँ पे। ओके, अब क्या हुआ कि यहाँ पे शुरू हो रहा है टेक ओवर फर्स्ट ऑफ जनवरी 21 को की, तो मतलब खत्म हो रहा है साल थर्टी फर्स्ट दिसंबर 21 और इनकॉर्पोरेटेड फर्स्ट ऑफ मई 21। तो आपका टाइम रेशियो तो यहीं पे निकल आ गया। टाइम रेशियो कितना है बच्चों, ये कितने मंथ्स हो रहे हैं, जनवरी से लेके फर्स्ट ऑफ मई, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, 4 मंथ्स, और पोस्ट में कितना आ रहा है आपका 8 मंथ। तो आप ये कह सकते हो one is to two time ratio हो गया। अब सेल्स रेशियो भी देखेंगे। अब आगे उसने आपको इन्फॉर्मेशन दी, ग्रॉस प्रॉफिट दिया, तो ग्रॉस प्रॉफिट ये कैसे बटेगा, इस पे कुछ एडजस्टमेंट्स यहाँ पे दिए। तो gross profit ratio was constant throughout the year का मतलब क्या होता है, was constant throughout the year मतलब एक जैसे ग्रॉस प्रॉफिट रहा। जब कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दी तो हम यही अज्यूम करते हैं, हमारे क्वेश्चन में वही अज्यूम रहता है कि एक जैसा ग्रॉस प्रॉफिट हुआ, ठीक है, एक जैसे मतलब GP ratio is same 20% over the period, 20% year, ऐसा नहीं कि कोई पीरियड में ज्यादा कोई पीरियड में कम, ठीक है। एनीवेज, तो ग्रॉस प्रॉफिट आपका सेल्स रेशो में वो, अ, बढ़ जाएगा आपका, ये सेल्स रेशो में चले जाएगा। उसके बाद इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट अर्न, अब इस चीज़ में इससे रिलेटेड एडजस्टमेंट दिए, तो अपन एक एक करके डिस्कस करते हैं। पहले एडजस्टमेंट किस किस पे दिया है यहाँ पे, एक तो ये सेल्स, ये सेल्स रेशो के लिए बोला होगा, तो सेल्स रेशो मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ, एक मिनट रुको। ये तो वो कहता है कि sales for January and October were 1.5 है ना, 1.5 times the average monthly sales while the sales for December twice the average monthly sale. तो एवरेज मंथली सेल को पहले समझ लो एक्स मान लेते हैं अपन। तो वो हमको कहता है कि जो आपका जनवरी मंथ का सेल्स था, यहाँ पे लिखता हूँ मैं, ये जनवरी मंथ का जो सेल्स था और यहाँ पे अक्टूबर मंथ का जो सेल्स था आपका, ये 1.5 है, 1.5 है एवरेज सेल। तो एवरेज सेल अगर मैंने एक्स माना तो ये 1.5 हो गया, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे आपको वो कहता है कि दिसंबर मंथ का, लेकिन वो कहता है क्वेश्चन में ट्वाइस है, जो नॉर्मल होता है उससे ट्वाइस है। तो यहाँ पे जो दिसंबर मंथ हुआ यहाँ पे ये ट्वाइस है, मतलब ये जनवरी है, ये अक्टूबर है और ये दिसंबर है। अब बाकी हर मंथ में 1 1 1 1 1 1 रहा हुआ। तो यहाँ पे आपने इनकॉर्पोरेट कब हुए, फर्स्ट ऑफ मई को। तो फर्स्ट ऑफ मई, एक मिनट, ये फर्स्ट ऑफ मई मैंने क्या, एक सेकंड कुछ गड़बड़ लिखा, ओके अच्छा 1.5 लिखा, ओके वो 1.5, ओके। तो आप फर्स्ट ऑफ मई को इनकॉर्पोरेट हुए, तो फर्स्ट ऑफ मई यहाँ पे जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, यहाँ पे आप इनकॉर्पोरेट हुए मई मंथ में, ओके। तो ये फर्स्ट ऑफ मई जो भी ईयर होगा, फर्स्ट ऑफ मई कौन सा ईयर है भाई, 21 को यहाँ इनकॉर्पोरेट हुए, ओके। तो आप बताओ जनवरी का आपका 1 है, जनवरी फरवरी का कितना होगा, फरवरी मार्च और ये अप्रैल। तो फरवरी का कितना होगा 1, जनवरी फरवरी मार्च का 1 और उसके बाद अप्रैल का भी 1, क्योंकि नॉर्मल 1 है तो वो ट्वाइस जब बोल रहा है, कभी 1.5 कभी ट्वाइस बोल रहा है, तो फरवरी मार्च का वो अप्रैल। अब मई, मई एक सेकेंड, मई जून जुलाई, तो अक्टूबर उधर आना चाहिए था ना थोड़ा सा, कोई बात नहीं, एक सेकेंड रुको।
ठीक है, ये अक्टूबर में भी वन पॉइंट, ये यहाँ लिख देता हूँ मैं, अक्टूबर में वन पॉइंट फाइव था। अब मैं अगर बोलूँ तो मई, just give me one minute, okay, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, तो ये मई मंथ, ये जून मंथ, जून, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ठीक है, यहाँ पे वन रहा, वन, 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 अक्टूबर में वन पॉइंट फाइव था। नवंबर यहाँ, अच्छा नवंबर में यहाँ पे कितना रहा, नवंबर में भी यहाँ पे नॉर्मल कितना रहा, वन रहा। तो यहाँ पर अगर आप प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड में आपका ये आ रहा है यहाँ तक के, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड में आपका ये आ रहा है, ये आ रहा है पोस्ट इनकॉर्पोरेशन। तो आप यहाँ पे सेल्स रेशियो देखो तो one point five plus one plus one plus one, मतलब थ्री उसमें करो, so it will come four point five, four point five is to यहाँ पे one two three four five six seven eight nine, nine point five, तो four point five to nine point five इसका सेल्स रेशियो आना चाहिए। एक मिनट, सेल्स रेशियो कहाँ गया, हाँ फोर पॉइंट कितना आ रहा है, एक सेकेंड, हाँ मेरा यहाँ पे कैसे क्या four point nine is to, is to nine point five, एक सेकेंड, तो हाँ तो उन्होंने इसको मल्टीप्लाई बाय टू कर दिया, उसको पॉइंट में आ रहा था। एक ये ऐसा लिखो, ये ऐसा लिखो ना, nine point five multiply by two, तो nine is to nine is to nineteen बोलो, बात एक ही है, four point five is to nine point five और नाइन इज टू नाइनटीन बोलो, बात एक ही है, तो इनका यह है नाइन इज टू नाइनटीन। ओके, तो हमने यहाँ पे सेल्स रेशियो भी निकाल ली नाइन इज टू नाइनटीन और you can say four point five is to nine point five. Okay, उसके बाद क्वेश्चन में हमसे कहता है, वो क्वेश्चन में कहता है हमसे कि bad debt are shown after adjusting recovery of seven thousand of bad debt for a sale made in July twenty two. इस पर मैं डिस्कस करता हूँ। Manager salary was increase by rupees two thousand per month from first of May twenty one. अच्छा, इस पर भी all investment were sold in April twenty one. Okay, और audit fee relates to the company. ठीक है, जो भी इन्वेस्टमेंट आपने बेचे, आपने कब बेचे, अप्रैल ट्वेंटी वन में, इनकॉर्पोरेट कब हुआ, फर्स्ट ऑफ मे ट्वेंटी वन। तो ये इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट ऑब्वियसली बेचने के पहले का तो प्री इनकॉर्पोरेशन, तो ये प्री में जाएगा। तो टेन लाख एक एक करके ten lakh sixty four thousand को सेल्स रेशियो में, और ये अच्छा उन्होंने ग्रॉस प्रॉफिट था उनको, तो ग्रॉस प्रॉफिट सेल्स रेशियो में बांटे उन्होंने three lakh forty two thousand, seven lakh twenty two thousand. और यहाँ पे इंटरेस्ट जो था प्री पीरियड में जाएगा क्योंकि इनकॉर्पोरेशन के पहले का थर्टी सिक्स थाउजेंड। उसके बाद क्वेश्चन में रेंट रेट्स एंड, uh, टैक्सेस पे कोई एडजस्टमेंट नहीं है, टाइम रेशियो में जाएगा ninety thousand one is to two में टाइम रेशियो में जाएगा, या लिखे नहीं उन्हें वन इज टू टू में, ठीक है, थर्टी थाउजेंड और सिक्सटी थाउजेंड। मैनेजर सैलरी पे ना एडजस्टमेंट है, तो मैं बैड डेप्ट, ये बैड डेप्ट और यहाँ पे मैनेजर सैलरी पे डिस्कस करूंगा, अभी इसको नहीं लिखूंगा मैं, फिर बाद में डिस्कस करूंगा अभी। उसके बाद यहाँ पर है सैलरी, अब सैलरी आपकी वैसे three lakh thirty one thousand, लेकिन उसमें से मैनेजर सैलरी कितनी दी है क्वेश्चन में आपको बच्चों, एट्टी फाइव थाउजेंड। तो three lakh thirty one minus eighty five thousand करूँ, दैट्स कम two lakh forty six thousand. तो उसको टू लाख, वो मैनेजर सैलरी पे अपन बात करेंगे एट्टी फाइव से, तो ये two lakh forty six thousand time ratio में इसने बांटे यहाँ पे।
ट्वेंटी थ्री थाउजेंड और सिक्सटी टू थाउजेंड। उसके बाद क्वेश्चन में यहाँ पर दिया अपने को कैरेज आउटवर्ड, सेल्स से रिलेटेड है, सेल्स रेशियो में जाएगा नाइन इज टू नाइनटीन में, तो कैरेज आउटवर्ड सेल्स रेशियो में एक है four, four thousand five hundred, nine thousand five hundred. उसके बाद क्वेश्चन में दिया है printing and stationery time ratio में जाएगा आपका, ओके एटीन थाउजेंड। डिबेंचर जो है आपका इंटरेस्ट, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर ये पोस्ट में जाएगा, तो अठारह हज़ार को टाइम रेशियो में पहले बांटो, कहाँ गया आपका अठारह हज़ार, अठारह हज़ार ये printing and stationery time ratio में बटा, डिबेंचर इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर ये पोस्ट में जाएगा पूरा, क्योंकि कंपनी डिबेंचर्स इशू करती है। उसके बाद आपका सेल्स कमीशन सेल्स रेशियो में जाएगा, बैड डेप्ट से रिलेटेड मेरे को बैड डेप्ट पे और ये इस पे बात करना है अभी, ओके बैड डेप्ट और इस पे अपन डिस्कस करेंगे अभी मैनेजर सैलरी पे नाइन, ठीक है, उसको बैड अंडर राइटिंग कमीशन किस में जाएगा, पोस्ट पीरियड में ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, तो ये ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड पोस्ट पीरियड में ले लिए। उसके बाद यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस ये भी पोस्ट में जाएगा, ऑडिट फी क्वेश्चन में specifically pertain to the company, तो इसलिए ये भी पोस्ट में जाएगा। ट्वेंटी एट फोर्टी फाइव में पहले लिख ट्वेंटी एट थाउजेंड और ये फोर्टी फाइव है ऑडिट फी, ओके। उसके बाद है यहाँ पे loss on sale of investment. अब इन्वेस्टमेंट आपने पहले ही, आपने इन्वेस्टमेंट कब बेचे, उसको अप्रैल मंथ में इन्वेस्टमेंट बेच दी, तो लॉस भी आपका कब रहेगा, प्री पीरियड करेगा ग्यारह हजार दो सौ, जस्ट वन मिनट, ये, ये देखिए लॉस ऑन, यहाँ पे देखो loss on sale of investment ये प्री पीरियड में। क्यों मैंने प्री में लिए बेटा, क्योंकि इनकॉर्पोरेशन के पहले इन्वेस्टमेंट बेच दिए थे, तो ऑब्वियसली लॉस का भी इनकॉर्पोरेशन के पहले का ही है, तो ग्यारह हजार दो सौ डन। अब यहाँ पे सारे आइटम्स हमने ले लिए। अब क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे प्री में आ रहा है, ओके। अब जो दो आइटम है आपके, एक मैनेजर सैलरी और आपका एट्टी फाइव थाउजेंड और वो नाइन्टी वन बैड डेब्ट, उस पर बात करते हैं। पहले मैनेजर सैलरी पे बात करते हैं, तो कहते हैं कि मैनेजर की सैलरी दो हजार रुपए से पर मंथ से बढ़ी एक मई से, इनकॉर्पोरेशन भी फर्स्ट मई को हुआ, तो मैं कहता हूँ एट्टी फाइव थाउजेंड टोटल उसको मैनेजर को सैलरी दी और दो हजार रुपये एक मई से बढ़ी, तो इनकॉर्पोरेशन, तो इनकॉर्पोरेशन के, इनकॉर्पोरेशन से दो हजार बढ़ी, तो इनकॉर्पोरेशन के पहले सपोज पर मंथ एक्स थी उसकी सैलरी, तो फोर मंथ्स थे, फोर मंथ्स, फोर मंथ मैंने यहाँ पे लिया और उसकी फोर, फोर मंथ, तो यहाँ पे चार एप, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, चार, फोर एक्स आ गया ना एक। Suppose the salary per month before the incorporation is X, तो चार महीने के फोर एक्स प्लस ये इनकॉर्पोरेशन के बाद, इनकॉर्पोरेशन के बाद की बात आ रही, आठ महीने हुए ना, मई से लेके दिसंबर, तो एट मंथ, एट मंथ कितने का एट मंथ बेटा, पर मंथ सैलरी कितनी उसकी एक्स थी, प्लस इनकॉर्पोरेशन के बाद दो हजार रुपये से सैलरी बढ़ी तो प्लस टू थाउजेंड, बस हो गया, सिंपल इक्वेशन को सॉल्व करो। तो ये four x plus eight x plus sixteen thousand, ये एट्टी फाइव थाउजेंड, तो ये यहाँ पे आपका एक्स निकल आएगा।
ये आ रहा है x five seven five zero. ये आपको समझा ना ये कैसे बनाया मैंने इक्वेशन, सिंपल है। फोर एक्स पर मंथ मैंने क्या अज्यूम करा, एक्स है, उसका एक्सप्लेनेशन वहां दिया है, नहीं, मतलब सोल्यूशन भी आपको दिया, लेकिन यहाँ पे आप ध्यान देंगे पर मंथ एक्स था इनकॉर्पोरेशन के पहले, तो चार महीने का फोर एक्स, फिर उसके बाद दो हजार रुपये से बढ़ गई तो आठ महीने तक एट, ये एक्स का जो पर मंथ इनकॉर्पोरेशन के पहले का था प्लस दो हजार रुपये पर मंथ से बढ़ी, तो यहाँ पे इसलिए आपने एट मंथ फॉर या एक्स पे और एक्स पर मंथ इनकॉर्पोरेशन के पहले दो हजार रुपये बढ़ी तो प्लस टू थाउजेंड इसलिए किया। तो इनकॉर्पोरेशन के पहले पर मंथ सैलरी five seven five zero, five seven five zero, तो ये आपकी प्री, ये पोस्ट, तो five seven five zero x चार महीने का, तो ये आपका ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। ये पोस्ट पीरियड में जो आएगा आपका, ये आपका ट्वेंटी, ये आपका टू थाउजेंड पर मंथ बढ़ा, तो five seven five zero plus two thousand करा तो seven seven five zero multiply by eight, ये आ गया आपका सिक्सटी टू थाउजेंड। तो आप देखोगे यहाँ पे ये ट्वेंटी थ्री थाउजेंड किधर गया, अच्छा ये मैंने इस पे टिक कर दिया था मैंने गलती से, ओके। ये, ये देखो आप यहाँ पे ये रहा twenty three thousand, sixty two thousand, twenty three thousand, sixty two thousand, simple है, कुछ भी नहीं उसमें। तो आपके दो हज़ार से x five seven five zero तो प्लस टू थाउजेंड कर दो पोस्ट पीरियड में, तो seven seven five zero multiply by eight months, तो मल्टीप्लाई बाय एट सिक्सटी टू थाउजेंड आ गया। ओके, अब दूसरा जो एक और डिस्कशन जो आपसे कर रहा है that is related to, related to bad debt. अब सिंपल सी चीजों कहता है कि bad debt are shown after adjusting recovery of rupees seven thousand of bad debt for a sale made in July twenty two. अब इनकॉर्पोरेट तो फर्स्ट ऑफ मई को हुई, तो ये सात हजार रुपए का कोई बैड डेप्ट था जो कि पिछ-, पहले का था, जुलाई ट्वेंटी प्री पीरियड का था, ठीक है। लेकिन वो कहता है कि जो आपका बैड डेप्ट था आपका, नहीं सॉरी बैड डेप्ट को एक सेकेंड, ये seven thousand bad debt recovery after recovery, okay, उन्होंने क्या हो कि कोई बैड डेप्ट पुराना था उसकी रिकवरी अभी हुई, तो सात हजार रुपये वो कहते हैं कि उन्होंने किसमें से एडजस्ट कर ली, बैड डेप्ट में से एडजस्ट कर ली। बैड डेप्ट में से क्या करें, एडजस्ट करें। तो आपको जो ये बैड डेप्ट नाइन, ये जो आया है बैड डेप्ट, ये जो बैड डेप्ट आया नाइन्टी वन थाउजेंड, वो उसके एडजस्टमेंट के बाद है, मतलब रिकवरी के बाद है। कोई बैड डेप्ट रिकवरी में पुराना बैड डेप्ट उसकी रिकवरी के बाद है। तो मैं कहता हूँ bad debt minus bad debt recovery, bad debt recovery जो ये आपको नाइन्टी वन थाउजेंड दिया है, ठीक है, वो आपको क्या दी नाइन्टी वन थाउजेंड, और आपको यहाँ पे ये बैड डेप्ट का अमाउंट ये अपने को निकालना है, बैड डेप्ट रिकवर कितना है सेवन थाउजेंड रुपीज, ये नाइन्टी वन थाउजेंड दिया है, तो बैड डेप्ट तो निकल आएगा ना। बैड डेप्ट को सपोज मैं एक्स मानता हूँ, तो नाइन्टी वन थाउजेंड प्लस सेवन thousand, तो एक्चुअल में बैड डेप्ट नाइन्टी एट थाउजेंड का था, मगर हमने जो सात हजार रुपए की जो रिकवरी थी <coughs> वो रिक-, सॉरी वो रिकवरी को हमने बैड डेप्ट में से माइनस करे थे, इसलिए वो नाइन्टी वन आ गया था सात हजार रुपये। तो बोलेंगे दिक्कत क्या, आप सोच रहे होंगे दिक्कत क्या है सर, बैड डेप्ट थी तो बैड डेप्ट था, उसमें से बैड डेप्ट रिकवरी सात हजार रुपये माइनस कर, तो प्रॉब्लम क्या है, कुछ गलत हुआ क्या? हाँ गलत हुआ। क्या गलत हुआ? गलत ये हो गया बेटे यहाँ पे क्योंकि जो सेवन थाउजेंड रुपीज उन्होंने जो माइनस करे ना बैड डेप्ट रिकवर्ड, वो पुराने बैड डेप्ट कोई था जिसको इसकी रिकवरी हुई। तो ये जो सात हजार रुपये जो आपको ये जो सात हजार रुपये हुए ये जाएगा प्री पीरियड में। क्यों प्री पीरियड में? ये पुराना कोई बैड डेप्ट तो उसकी रिकवरी हुई, तो पुराने तो इसलिए प्री पीरियड में जाएगा। और ये जो इस वक्त जो बैड डेप्ट हुआ ये सेल्स रेशो में बटेगा। अगर दोनों ही सेल्स रेशो में रहते तो दिक्कत नहीं, दोनों ही प्री रहते तो चलता, दोनों ही पोस्ट रहते चलता, लेकिन भाई साहब जो बैड डेप्ट रिकवरी वो आपका प्री पीरियड का जो आपका 98,000 जो बैड डेप्ट आ रहा है वो आपका सेल्स रेशो में, तो दोनों अलग अलग रेशो में, इसलिए आप नेट इफेक्ट नहीं ले सकते, आपको अलग ही बांटना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने ये देखेंगे प्री पीरियड में सेवन थाउजेंड रुपीज आपने लिखे, और जो आपका बैड डेप्ट जो था बैड डेप्ट इसने ये प्लस किया, ये यहाँ पे ये सेल्स रेशो में गया आपका thirty one thousand five hundred, sixty six thousand five hundred. Okay, sales commission का ही होगा, ये सेल्स रेशो में जाता है। ओके, तो यहाँ पर इस तरीके से एडजस्टमेंट किया। तो क्या हुआ यहाँ पे आपका कि bad debt minus bad debt recovered is 91 ये दिया हुआ है। तो आप बैड डेप्ट रिकवर्ड 7 था, तो बैड डेप्ट आपने कितना था 98 था, तो 98 सेल्स रेशो में जा रहा है और 7 प्री पीरियड में जा रहा है, अलग अलग रेशो, इसलिए इसको नेट इफेक्ट ले नहीं सकते। ठीक है, अच्छा एडजस्टमेंट था ये। ओके, इस तरीके से आपका प्री और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन का ये क्या हो गया, प्रॉफिट आ गया। ओके, ये मैंने आपको बताया था टाइम रेशो, फिर ये आप सेल्स रेशो, फिर टाइम रेशो, और वो वही चीज़ एक्सप्लेन किया जो मैंने लिखा हूँ यहाँ पे इंस्टीट्यूट में, उसको एक्सप्लेन करिए। ओके, अब ये मैनेजर का भी मैंने आपको twenty three thousand, sixty two thousand explain किया था। Now come to question number 6। अब ध्यान से सुनेंगे। Sun Limited took over the running business of a partnership firm Messrs A N N A and N brother with effect from 1st of April 2017. The company was incorporated on 1st of September 2017. The following profit and loss account has been prepared has been prepared, uh, for the year ended 31st March 2018. तो आपकी कंपनी फर्स्ट फर्स्ट अप्रैल 2017 को तो वो टेक ओवर की, मगर आपने फर्स्ट सितंबर यहाँ पे फर्स्ट सितंबर को यहाँ पे इनकॉर्पोरेट है, तो ये प्री पीरियड में कितना जा रहा, प्री पीरियड में कितना, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, 5 महीने, तो प्री पीरियड में 5 महीने, तो पोस्ट पीरियड में 7 बन जाएगा। तो ये आपका टाइम रेशो आ गया फाइव टू सेवन। तो देखो क्वेश्चन में आपको यहाँ पे टाइम रेशो दिया है इसने फाइव टू सेवन। ओके, अब उसके बाद यहाँ पे उसके बाद वो हमसे यहाँ पे इन्फर ये टाइम रेशो हो गया। अब उसके बाद तो इसने यहाँ पे पी एन एल अकाउंट दिया। अब सेल, सैलरी किस में जाएगा, कोई एडजस्टमेंट है तो पहले वो देख लेना आपने, हाँ एडजस्टमेंट काफी है। अब यहाँ पे पहले सेल्स रेशियो सब निकाल लेते। अब उसने क्या दिया यहाँ पे कि trend of sales during April 17 to March 18। अब अप्रैल 2017 से लेके मार्च 2018 तक के, के सेल्स दिया, इनकॉर्पोरेट फर्स्ट सितंबर को ही, तो ये आपका प्री वाले पीरियड में जाएगा क्योंकि अप्रैल और मई का पर मंथ सेल है। अच्छा पर मंथ है तो एक महीने का 85, ये वाले प्री है, ये प्री पीरियड में, ये भी प्री पीरियड में अगस्त सितंबर, एक सितंबर को तो अगस्त का प्री में जाएगा और सितंबर का पोस्ट में जाएगा। फिर ये अक्टूबर नवंबर ये भी पोस्ट और ये भी पोस्ट, सिंपल है, कुछ भी नहीं। तो सेल्स मंथ वाइज माँ दिया, तो अप्रैल में, में 85,000 पर मंथ था, तो आपने देखेंगे यहाँ पे अप्रैल मंथ में 85,000, मई मंथ में 85,000। उसके बाद यहाँ पे उसके बाद जून में एक लाख पाँच हज़ार, जुलाई में भी एक लाख पा-, एक लाख पाँच हज़ार। सो जून में आपका एक लाख पाँच हज़ार, जुलाई में भी आपका एक लाख पाँच हज़ार। उसके बाद आपका अगस्त में आपका एक लाख बीस हज़ार, सितंबर में एक लाख बीस हज़ार। लेकिन ख्याल रखना एक सितंबर को अपन रजिस्टर एक लाख बीस अगस्त का या फिर सितंबर का एक लाख बीस, वो पर मंथ फिगर है। और फिर उसके बाद यहाँ पे अक्टूबर एक लाख चालीस, नवंबर एक लाख चालीस, उसके बाद फिर एक लाख पचास। तो एक लाख, एक लाख चालीस, अच्छा एक ऐसे लिख दिया उसने, एक लाख चालीस मल्टीप्लाई बाय टू, तो दो लाख अस्सी और एक लाख पचास मल्टीप्लाई बाय चार, क्योंकि दिसंबर के बाद फिर वो वन लाख फिफ्टी रहा, तो चार महीने का साठ हज़ार। तो प्री इनकॉर्पोरेशन का ये, ये पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पाँच लाख और दस लाख, फाइव टू टेन और you can say one is to two. तो आपका जो सेल्स रेशो आया इस क्वेश्चन में, ये टाइम रेशो आपने निकाले थे, यहाँ पे टाइम रेशो कितना लिखे थे, जो ये five to seven time ratio आया था आपका। Okay, time ratio five to time ratio ये ऊपर फाइव टू सेवन और सेल्स रेशो जो आया आपका भी one is to two, simple. उसके बाद आपसे कहता है Sun Limited, uh, Sun Limited took over a machine worth rupees seven lakh twenty thousand from A N, A and N Brothers and purchased a new machine, uh, machine on 1st February 2018. अब देखो उन्होंने नई मशीन भी परचेज करे 2018 में फोर लाख एट्टी थाउजेंड की। तो ये जो नई मशीन परचेज करे फोर लाख एट्टी थाउजेंड रुपीज की, ये तो पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड में परचेज करे, तो इससे रिलेटेड जो डेप्रिसिएशन रहेगा वो पोस्ट में जाएगा और जो बचा हुआ डेप्रिसिएशन रहेगा वो पूरे साल में टाइम रेशियो में बटेगा। The company decided to provide depreciation 10% per annum. अब देखो यहाँ पे पांच लाख चालीस हजार का, सॉरी पांच, सॉरी ये कितना दिया आपको, फोर लाख एट्टी थाउजेंड का दस परसेंट, फोर लाख एट्टी थाउजेंड का कितना का दस परसेंट, दो महीने का फेब्रवरी और क्योंकि एक फेब्रवरी का तो फेब्रवरी मार्च, तो multiply by two divide by twelve, तो दो महीने का डेप्रिसिएशन फेब्रवरी और मार्च 2018 का आता है आपका आठ हजार रुपए, चार लाख अस्सी हजार रुपए का दस percent for February and March 2018। तो इसमें वर्किंग नोट यहाँ पे बनी हुई डेप्रिसिएशन की कहाँ है, ये देखो। तो ये टोटल डेप्रिसिएशन आपको पीनल में दिया है अस्सी हजार रुपए, लेकिन एक्सक्लूसिवली जो पोस्ट पीरियड का है वो आपका फोर लाख एट्टी थाउजेंड का टेन परसेंट फॉर टू मंथ्स, ये एट थाउजेंड, तो ये आठ हजार एक्सक्लूसिवली पोस्ट पीरियड का, तो अस्सी में से आठ एक्सक्लूसिवली पोस्ट का था और ये बचा वो पूरे साल का था सेवेंटी टू थाउजेंड। तो सेवेंटी टू थाउजेंड का टाइम रेशियो में five to seven thirty thousand और फोर्टी टू थाउजेंड इस तरीके से टाइम रेशियो में बढ़ गया। तो ये प्री पीरियड का थर्टी, पोस्ट पीरियड का फिफ्टी। तो आप यहाँ पे देखेंगे जो स्टेटमेंट उन्होंने बनाए, ये स्टेटमेंट जो बना है डेप्रिसिएशन थर्टी थाउजेंड और ये fifty thousand working note number six में। ओके, उसके बाद यहाँ पे the company occupied additional space from first of October 2017 rent of rupees six thousand per month. अब इसको समझना, साल शुरू हुआ एक अप्रैल, एक अप्रैल 2017, एक अप्रैल 2017, खत्म हो रहा है 31 मार्च 2018, इनकॉर्पोरेट हुई 1 सितंबर 2017 को। अब ध्यान से सुनेंगे, वो कहता है कि एडिशनल स्पेस आपने खरीदे लिए 1 अक्टूबर से, तो उसका रेंट पे करना पड़ रहा है 6000 रुपये। मतलब सपोज हमारी कोई दुकान है, हमने रेंट पे ले रखे उस, तो उसका जो रेंटल जो हम पे कर रहे हैं वो रेंटल आपका पूरे साल, सपोज ये एक फ्लोर ही, ये एक फ्लोर था आपका, ये फ्लोर तो नॉर्मल था, इसके अलावा फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से आपने एक और फर्स्ट ऑफ अक्टूबर दिया, इनकॉर्पोरेट फर्स्ट सितंबर को है, हम्म, ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ अक्टूबर मतलब यहाँ पे, फर्स्ट ऑफ अक्टूबर मतलब यहाँ पे फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को आपने ये इनकॉर्पोरेशन वाली डेट, और यहाँ पर आपने फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को, फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को एडिशनल स्पेस ली, तो जो एडिशनल स्पेस ली उसका जो रेंटल है, ये एडिशनल स्पेस है, तो भाई फर्स्ट अक्टूबर से दो फ्लोर हो गए, समझाने के लिए ऐसे कह रहा हूँ फ्लोर वाइज, ये एक था और इसके बाद ये भी आ गया, तो एडिशनल स्पेस आपने three thousand rupees per month दे रहे, तो ये three thousand per month exclusively post period में जा रहा है, क्योंकि कंपनी इनकॉर्पोरेटिव फर्स्ट ऑफ सितंबर के फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से three thousand per month exclusively post period का, so three thousand rupees first of October, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, तो छह महीने वो जो एडिशनल है वो पोस्ट पीरियड का, तो तीन हजार मल्टीप्लाई बाय छह थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो वो thirty six thousand exclusively post period का। अब अगर मैं यहाँ पे देखूं क्वेश्चन में रेंटल अपने को कितना दिया, रेंटल जो दिया उसने अपने को ninety six thousand rupees rent दे रखा है, रेंट कितना रखा है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज है, तो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड में थर्टी सिक्स तो आपका एक्सक्लूसिवली पोस्ट का है, तो नाइन्टी सिक्स माइनस थर्टी सिक्स करूँ वो बचता है साठ हजार, साठ हजार पूरे साल का, that sixty thousand will be distributed in time ratio. तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे रेंटल वाला कहाँ गया रेंटल, ये देखो थर्टी सिक्स यहाँ पे, और ये बचा हुआ जो सिक्सटी थाउजेंड था टाइम रेशियो में ट्वेंटी फाइव, और ये टाइम रेशियो ऐसा ही था ना five to seven, yes twenty five thousand thirty five, तो ये प्री इनकॉर्पोरेशन, ये time ratio five to seven था, ओके। तो ये आपका pre incorporation twenty five, post incorporation seventy one thousand, क्योंकि थर्टी सिक्स एक्सक्लूसिवली पोस्ट का था वो लिखे, बचा हुआ जो पूरे साल का था, तो पूरे साल को आपने टाइम रेशियो में उसको बांट दिए, तो ट्वेंटी फाइव सेवेंटी वन, तो यहाँ पे ये ट्वेंटी फाइव किधर गया, twenty five seventy one, okay okay. उसके बाद एडजस्टमेंट किस पे, out of travelling expenses rupees thirty thousand were incurred by office staff. अब ऑफिस स्टाफ पे हुआ तो that will be distributed in time ratio and remaining expenses were incurred by salesman. तो अगर अपन ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस क्वेश्चन में देखते, ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस कहाँ दिया हुआ है, ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस क्वेश्चन में देखते तो वो है आपका सिक्सटी सिक्स थाउजेंड का। तो ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस कितना आपका सिक्सटी सिक्स थाउजेंड का, लेकिन उसमें सिक्सटी सिक्स थाउजेंड में से टाइम रेशियो में आपका कितना बटेगा, ये आपका थर्टी थाउजेंड। तो ये आपका यहाँ पे ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस टोटल दिया आपका सिक्सटी सिक्स, तो आप वो थर्टी थाउजेंड को टाइम रेशियो में बांटोगे। देखो यहाँ पे वर्किंग नोट है उसका, ओके, ये टाइम रेशियो फाइव टू सेवन क्योंकि ऑफिस स्टाफ का है। अब यहाँ पे आपने टाइम रेशियो फाइव टू सेवन बांटे, लेकिन बचा हुआ ट्रेवलिंग एक्सपेंस सेल्स से रिलेटेड, सेल्समैन को दी तो वो सेल्स से रिलेटेड, तो सेल्स रेशियो वन इज टू टू, तो आपका सिक्सटी सिक्स में तो थर्टी हट गया, तो बचा थर्टी सिक्स, तो उसको आपने सेल्स रेशियो वन इज टू टू में बांटे, तो pre incorporation twenty four thousand five hundred, post incorporation forty one thousand five hundred. तो यहाँ पे आपने कहाँ लिखे travelling expenses working note twenty four thousand five hundred, forty one thousand five hundred. Okay, audit fee pertains to the company, तो ऑडिट फी जो है किससे है, कंपनी की है, कंपनी से रिलेटेड एक्सपेंस वो कह रहा है, तो बारह हजार रुपये पोस्ट पीरियड में आ जाएगा, कंपनी का है। Where is audit fee, okay, ये बारह हजार रुपये। और salary were double from date of incorporation, very simple, तो सैलरी वैसे टाइम रेशियो में बांटे, लेकिन कुछ क्वेश्चन में बोला तो फिर उसको अपने को मानना पड़ता है। क्वेश्चन जब साइलेंट है तो फिर वो अपन सब टाइम रेशियो सेल्स रेशियो का सोचता है। अगर उसने बोला रेंटल ऐसा है तो वैसा ही है, अगर सैलरी बोला वैसा है तो वैसा ही है। अब सैलरी फर्स्ट ऑफ सितंबर से वो क्या होगी, डबल हो गई, तो यहाँ पे अपने फाइव मंथ आ रहे, यहाँ पे सेवन मंथ आ रहे। अगर सैलरी यहाँ पे वन थी तो यहाँ पे टू थी, तो वन मल्टीप्लाई बाय फाइव करो तो ये फाइव आ जाता है। यहाँ पे सैलरी डबल हो गई तो ये आपका क्या हो गया, सेवन मल्टीप्लाई बाय टू करो तो फोर्टीन। तो सैलरी जो आपकी क्वेश्चन में दी हुई है, सैलरी कितनी दी हुई है आपको, सैलरी कितनी दी है, सैलरी जो आपको क्वेश्चन में दी वन लाख थर्टी थ्री थाउजेंड, वो आपका बटेगा किस रेशियो में, फाइव टू फोर्टीन। तो इसमें वर्किंग नोट है, सैलरी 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 आ, ट्रैवलिंग रेंट सैलरी है। तो सैलरी देखो यहाँ पे इसने बटने जी फाइव टू फोर्टीन में, कैसे, सिंपल है ना, बाद में डबल होगी, सात महीने तो सेवन मल्टीप्लाई बाई टू फोर्टीन, पहले जो थी वो पाँच महीने थे तो वो आपका फाइव हुआ पाँच महीने के बाद में डबल हुई तो seven month multiply by two fourteen में तो फाइव टू सेवन, तो सैलरी आप यहाँ पे फाइव टू सेवन में बटी, तो सैलरी फाइव टू सेवन में थर्टी फाइव थाउजेंड और नाइन्टी एट थाउजेंड। ओके, उसके बाद तो सारे एडजस्टमेंट हमने कर ली, वेरी सिंपल। ओके, अब यहाँ पे सैलरी हो गया, रेंट हो गया, कैरेज आउटवर्ड सेल्स रेशियो में सेवेंटी फाइव थाउजेंड बटेगा, और फिर eighty a forty eight thousand commission on sales, ये भी सेल्स रेशियो में सेवेंटी फाइव, तो एक minute, carriage outward sales ratio और यहाँ पे कमीशन, ये भी सेल्स रेशियो। ओके, अब यहाँ पे आपका printing and stationery time ratio, electricity time ratio twenty four और ये थर्टी, सो आपका printing and stationery time ratio, electricity ये टाइम रेशियो। ओके, उसके बाद डेप्रिसिएशन हो गया, एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस सेल्स रेशियो, 24,000, एडवर्टीजमेंट ये 24,000 सेल्स रेशियो, ओके। उसके बाद यहाँ पे preliminary expense post MD remuneration managing director, ये भी पोस्ट, तो 9,000 और ये 8,000 पोस्ट में जाएंगे, 9,000 8,000, ये आपका प्री इनकॉर्पोरेशन प्रॉफिट, ये पोस्ट इनकॉर्पोरेशन। ऐसे आपने भी एग्जाम में ऐसी प्रेजेंटेशन करना। Net profit prior to incorporation transfer to capital reserve, net profit prior to incorporation transfer to P and L account, इस तरीके, sorry net profit not prior, post incorporation. तो प्रायर वाला आपका कैपिटल रिजर्व और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन आपका कहाँ पे जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो लगभग सारे एडजस्टमेंट जो ऐसे क्वेश्चंस के लगभग सारे एडजस्टमेंट मैंने यहाँ पे जो कवर कर सकते थे हमने यहाँ पे करे। सो यहाँ पे हमारा रिवीजन खत्म होता है प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन का। इसकी पीडीएफ आपको जो लिंक है दिया हुआ है वहाँ पे <coughs> डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको इसका पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएंगे, आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमारा रिवीजन यहाँ पे प्रॉफिट प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन का खत्म होता है। नेक्स्ट इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है कंपनीज फाइनेंशियल स्टेटमेंट का हम रिवीजन करेंगे। हो सकता है कि एक सेशन में नहीं तो उसको हम दो सेशन में कवर करेंगे, देखेंगे कितने सेशन हमको लगते हैं और उसमें कुछ चेंजेस आए तो चेंजेस के बारे में मैं वहीं पर डिस्कस करूंगा। तो यहाँ पे हम लेक्चर को खत्म करते हैं। Take care, bye bye.